हाँ जी, गुड इवनिंग। डेरिवेटिव पार्ट टू, थोड़ा सा लेट क्योंकि मैं बाहर था। ठीक है सर, कोई बात नहीं। पिछले पार्ट में हमने क्या किया था सर? पिछले पार्ट में हमने किया था ऑप्शन। अभी क्या करने जा रहे हैं? अभी करने जा रहे हैं फ्यूचर, मतलब सेकंड पार्ट में ही डेरिवेटिव खत्म हो जाएगा हमारा जो रिवीजन चल रहा है। ओके सर, ऑप्शन का रिवीजन करवा दीजिए, तो वो पिछला लेक्चर देख लेना, ऑप्शन का रिवीजन उसमें मिल जाएगा। अब बात होती है फ्यूचर। सवाल ये है कि यार फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कभी नाम सुना था कि हम लोगों ने? यस, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में होता क्या है पहले समझ लो अच्छे से। उसमें हम ये करते थे, मान लो रिलायंस का शेयर है, आज कीमत है 500, आज कीमत नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है, आज कीमत जो भी हो, मुझे ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में, फ्यूचर में शेयर का प्राइस 500 से ऊपर जाएगा। किसको ऐसा लग रहा है? राम को। और सर श्याम को क्या लग रहा है? श्याम को लग रहा है कि प्राइस कम होगा और राम को लग रहा है कि प्राइस बढ़ेगा। तो चलो ना शर्त लगाते हैं, और इन दोनों में शर्त लग गई। कब की बात हो रही? तीन महीने बाद का। प्राइस कौन सा है? 500। अगर प्राइस 600 हो गया तो सर सौ रुपए इसको मिल जाएगा। कौन देगा? श्याम देगा। अच्छा सर, मतलब शर्त लगाई जा रही है। हाँ जी, शर्त लगाई जा रही है। इसको बोलते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। बट बीच में अगर स्टॉक एक्सचेंज है, क्योंकि ये आमने सामने बात कर रहे हैं, तो ये होता है over the counter. Forward contract हमेशा ओवर द काउंटर होता है, लेकिन बीच में अगर स्टॉक एक्सचेंज है तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू डील करवा रहे हैं, तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को कौन सा कॉन्ट्रैक्ट बोलते हैं? Future contract. नो डाउट कि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट स्टैंडर्डाइज होता है, उसमें एक फिक्स लॉट होता है, एक दो, दो चार शेयर्स पर बैटिंग नहीं कर सकते, वह एक फिक्स लॉट होता है, ठीक है। और सर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में हम दोनों को, इन दोनों पार्टी को क्या जमा करना होता है? Margin money. और मार्जिन मनी क्या होता है सर? डेली एडजस्टमेंट होता है। ये सब कुछ मैंने करवाया हूँ, ठीक है। हालांकि थियोरेटिकल है तो काम नहीं आएगा। ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो अभी मैंने समझाया वही लिखा हुआ है। उसके बाद मैंने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के विषय में बोला कि ये स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होता है, ठीक है। और सर इसमें मार्जिन का रिक्वायरमेंट होता है, यस। और काउंटर पार्टी डिफॉल्ट नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि दोनों पार्टी का मार्जिन जमा होता है। और इसके अलावा ये समझाया कि मार्जिन में डेली एडजस्टमेंट होता है। हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं मार्जिन।
और सर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में कितनी पार्टीज है? तो दो है, फ्यूचर बायर और फ्यूचर सेलर। जो ये कह रहा था कि यार प्राइस बढ़ेगा, मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू बाय, बुक का डेफिनेशन देखोगे तो कॉन्ट्रैक्ट टू बाय, लेकिन ये नहीं है, हम अपसाइड बैटिंग कर रहे हैं, मतलब हमको, हम क्या बोलते हैं, हम लॉन्ग पोजीशन। और जिसको ऐसा लग रहा प्राइस गिरेगा उसको आप कॉन्ट्रैक्ट टू सेल भी बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्ट टू सेल। बाकी समझाया पर कॉन्ट्रैक्ट टू सेल ज्यादा काम नहीं आएगा, आप इसे डाउन साइड बैटिंग बोलते हैं या फिर इसको शॉर्ट पोजीशन बोलते हैं। और फिर मैंने आपको समझाया कि सेल का मतलब आप शॉर्ट पोजीशन ले लेना और बाई का मतलब आप लॉन्ग पोजीशन ले लेना। यहां तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं। अब आगे बढ़ रहे हैं और फिर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट या ओवर द काउंटर और एक्सचेंज ट्रेडेड में मैंने आपको अंतर समझाया था, थियरी है, ज्यादा फोकस नहीं कर। सबसे इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल पार्ट्स। और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में टोटल मिलाकर फ्यूचर को हमने चार कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है। इसमें मार्जिन अकाउंट है, फ्यूचर प्राइसिंग है, बीटा मैनेजमेंट है और कमोडिटी फ्यूचर है। अगर मैं कहूं कि ये दोनों पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो यस, इन दोनों पार्ट्स को हमको बहुत अच्छे से करना पड़ेगा। तो सबसे पहले किससे बात करें? मार्जिन। मार्जिन क्या होता है सर? मार्जिन वो होता है जो हम अपने ब्रोकर के पास जमा करते हैं या हम जो स्टॉक एक्सचेंज, हम शर्त ही तो लगा रहे हैं सर, यस, और अगर हम शर्त हार गए तो हम भाग जाएंगे, तो इस भाग जाने के डर से हमको स्टॉक एक्सचेंज में मार्जिन जमा करना पड़ेगा। तो ये होता है मार्जिन। और मार्जिन तीन टाइप का होता है, इनिशियल मार्जिन, मेंटेनेंस मार्जिन और variation margin. Sir initial margin क्या है? जो आपको जब कॉन्ट्रैक्ट आप एग्जीक्यूट करते तब जमा करना पड़ता। सपोज बारह हजार रुपए मुझे मार्जिन जमा करना पड़ा, कब जमा करना पड़ा? जब एग्जीक्यूट हो रहा है कॉन्ट्रैक्ट। और अगर जैसे जैसे लॉस होते जाता है इस मार्जिन का बैलेंस कम होते जाता है। सर कम होते गया, कम होते गया, कम होते गया, खत्म हो गया तो, तो बोले नहीं, एक मेंटेनेंस मार्जिन है जिसका है आठ हजार, ये सब मन से लिख रहा हूं आठ हजार, बाकी ये क्वेश्चन में देगा। तो स्टॉक एक्सचेंज का कहना है भैया बारह हजार जमा करो, अब जब कम होते जाएगा, कम होते जाएगा, लॉस होते जाएगा, लॉस होते जाएगा, बोले हो जा देना, कोई चिंता मत, घर में बैठे रहो, कोई समस्या नहीं है। कब तक घर में बैठना? आठ हजार तक। आठ हजार का नाम है मेंटेनेंस मार्जिन। बोले लेकिन अगर आठ हजार से कम हो गया, किसी दिन लॉस ज्यादा हुआ और कम होते कम होते कम होते अगर आपका जो मार्जिन का बैलेंस है वो आठ हजार से भी ज्यादा कम हो, डाउन हो गया, आठ हजार से डाउन हो गया, सपोज सपोज सात हजार रुपए हो गया, तो बोले फिर ये सात हजार रुपए, सेवन थाउजेंड यहीं रहने दो, घर से हम आपको कॉल करेंगे, चलो और मार्जिन लिख कर आओ। इसको बोलते हैं मार्जिन कॉल, आपसे और मार्जिन बुलवाया जाएगा।
बैलेंस कितना हो गया था सर? सेवन थाउजेंड। तो सर हमको वन थाउजेंड और लाना पड़ेगा कि नहीं ना भाई, बस यही तो एक दिक्कत है। आपको वापस मार्जिन का बैलेंस ट्वेल्व थाउजेंड तक पहुंचाना पड़ेगा। It means आपको पांच हजार रुपए मार्जिन लाना पड़ेगा। This is variation margin या मार्जिन कॉल बोला जाता है इसको। यही एक दिक्कत है बच्चों को, बस ये दिखता है कि यार आठ हजार से कम हुआ, सेवन थाउजेंड हो गया तो चलो हम वन थाउजेंड और लेकर आएंगे। वन थाउजेंड लेकर नहीं आओगे आप, वापस कितना लेकर आओगे? वापस आपको इनिशियल तक पहुंचाना पड़ेगा। इसका नाम है इनिशियल मार्जिन, इसका नाम है मेंटेनेंस मार्जिन और इसका नाम है वेरिएशन मार्जिन। यही मैंने यहां लिखा है, ठीक है। पहली बात, मार्जिन विड्रॉ कर सकते कि विड्रॉ कर सकते मार्जिन आप जीत सर बारह हजार से ऊपर जितना हो सकता है हमको प्रॉफिट हो, हो सकता है कि बारह हजार से तेरह हजार हो जाए, तो एक हजार रुपए विड्रॉ कर सकते हो, पर आईसीएआई नहीं करता है, ठीक है। तो ये बातें मैंने लिखवाया हूं। सर अगर हम सौदा कभी भी काट सकते हैं कि काट सकते हो, भले ही आपने तीन महीने का ले रखा है फ्यूचर, पर बीच में भी आप पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर सकते हो, अपोजिट पोजीशन लेके सौदा बीच में काट सकते हो, तो जितना भी मार्जिन है वो ऐसा आपको वापस मिल जाएगा, ठीक है। और इनिशियल मार्जिन दिया रहता है, एक क्वेश्चन है उसमें इनिशियल मार्जिन नहीं दिया, आईसीएआई का क्वेश्चन है, तो उन्होंने कहा इनिशियल मार्जिन के लिए हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। सर इनिशियल मार्जिन कैसे निकाला जाएगा? अगर मैं कहूं वैसे तो दिया रहता है, पर निकाला कैसे जाता है, तो हम क्या देखते हैं यार, पिछला, पिछले दिनों में जिसका भी आप फ्यूचर करो उसमें देखो कितना चेंज हुआ है, उसका average, average change, absolute change, absolute आपको मालूम है, एवरेज एब्सोल्यूट चेंज, और फिर बोले उसका डेविएशन निकालना और उससे तीन गुना ज्यादा। लॉजिक मैंने आपको क्लास के साथ दिया था, यहाँ एवरेज लेना और स्टैंडर्ड डेविएशन का तीन गुना ज्यादा। It means उद्देश्य क्या, उद्देश्य यह है कि मार्जिन का बैलेंस, मार्जिन इतना बुलवा लिया जाए कि एकदम से ये ना हो कि सामने वाले को कम माइनस में चला जाए मार्जिन, बोले इतना, मतलब यार एक दिन में मैक्सिमम लॉस क्या होगा, ये ज्यादा से ज्यादा ये, और इससे तो तीन गुना ज्यादा मांग रहे हैं ना आप, ये क्वेश्चन में, ठीक है सर। देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, ये क्वेश्चन मैंने करवाया था, एग्जाम में आया था दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में, अच्छा क्वेश्चन है। ओके सर, लिखा हुआ है ऑन इकतीस आठ दो हजार इक्कीस मिस्टर है, मिस्टर are has take long position, ये इंपॉर्टेंट है, जैसे ही लॉन्ग बोलोगे ना तो सर अपसाइड बैटिंग सत्रह हजार तीन सौ से ऊपर होगा तो फायदा। और सर कितने कॉन्ट्रैक्ट लिया है, टू, और कितना यूनिट्स है, पचास, मतलब सर सौ यूनिट्स में काम हो रहा है, यस सौ यूनिट्स में काम हो रहा है। इनिशियल मार्जिन कितना, टेन परसेंट, किसका sir, contract value. Sir contract value कितना आ जाएगा, सत्रह हजार तीन सौ इंटू सौ इंटू दस परसेंट, तो ये आ गया मेरा कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू सत्रह हजार तीन सौ इंटू सौ, और इसका मैंने दस परसेंट लिया तो ये आ गया मेरा इनिशियल मार्जिन one lakh seventy three thousand. और इसका एटी परसेंट क्या रखना है हमको, मेंटेनेंस मार्जिन। इनिशियल मार्जिन हो गया मेंटेनेंस मार्जिन, ठीक है। ये दोनों चीज मुझे निकालना था ही। इसके बाद बोला था close, closing price of five days are given below. बोल रहा अगर ये होगा तो बताओ मार्जिन के बैलेंस में क्या चेंज होगा। सोचो तो सत्रह हजार तीन सौ से ऊपर हुआ, चालीस रुपए का फायदा, तो चालीस इंटू सौ, फिर अगला प्राइस ये हो गया, तो अब इससे कंपैरिजन करोगे कि प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है, वो मार्जिन अकाउंट बनाया जाएगा, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो एक statement showing daily balance in the margin account and payment on margin call if any. तो मार्जिन अकाउंट बनाए, तो सबसे पहले मैंने यहाँ प्राइस लिख दिया जिस दिन एग्जीक्यूट हो रहा है। ओके सर, तो बैलेंस कितना है one lakh seventy three thousand, this is initial margin. देखूं क्या, yes sir one lakh seventy three. और उस दिन प्राइस कितना था सत्रह हजार तीन सौ। अगले दिन हो गया सत्रह हजार तीन सौ चालीस, तो सर हमको प्रॉफिट हो गया, हमारा लॉन्ग पोजीशन प्राइस बढ़ने से फायदा चालीस इंटू सौ चार हजार का प्रॉफिट। तो हमारा मार्जिन का बैलेंस अब इसमें, इसमें क्या हो जाएगा सर, इसमें अब चार हजार प्लस हो जाएगा। सर अब तो लॉस हो रहा है, यस सोलह हजार रुपए का लॉस हो गया, तो one lakh sixty one thousand margin का बैलेंस घट गया। तो क्या मार्जिन कॉल किया जाएगा? नहीं नहीं नहीं। मेंटेनेंस मार्जिन कितना था sir, one lakh thirty eight four, one thirty eight four hundred. अगर इससे नीचे चला गया तब मार्जिन कॉल किया जाएगा। सर उसके बाद प्राइस तो और कम हो गया, तो उन्नीस हजार रुपए का लॉस हो गया, तो वन फोर्टी टू क्या अभी भी मार्जिन कॉल किया जाएगा? नहीं नहीं नहीं, अभी भी नहीं। सर प्राइस कम हो गया और लॉस हो गया नौ हजार का, तो अब हिसाब किताब करते हैं। One lakh forty two thousand था यहां तक, माइनस नौ हजार, तो sir one lakh thirty three thousand हो गया बैलेंस। मतलब सर ये तो कम हो गया, यस ये इससे कम हो गया, one lakh thirty three thousand हो गया, मतलब मार्जिन बुलाना पड़ेगा। और मार्जिन कहाँ अब बुलाओगे तो कहाँ तक पहुंचाना पड़ेगा, यहां तक पहुंचाना पड़ेगा। मतलब one lakh seventy three thousand minus one lakh thirty three thousand, margin आपको वापस कितना बुलवाना पड़ेगा, चालीस हजार। This is margin call. वापस आपको इनिशियल तक करना होता है। फिर तो सर प्रॉफिट है, बात ही खत्म हो गई।
ठीक है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। दूसरा, प्रॉफिट और लॉस कैसे निकाला जाए, तो देखो 195 तो हमको मिलेगा मिलेगा, ये मेरे लिए क्लोजिंग बैलेंस है, ठीक है सर। और सर बीच में तो कुछ और लगा कितना, एक तो ये लगा 173, और sir maintenance margin, margin call हुआ 40,000, तो देख लो इतना पैसा आया और इतना चला गया, तो सर 18,000 का हमको लॉस हो गया। या फिर एक सिंपल तरीका क्या था, आप कह रहे थे कि 17,300 से बढ़ेगा, पर है सर 17,120, तो आपको तो लॉस हो गया इंटू हंड्रेड, आपको 18,000 का लॉस हो गया। आप ऐसे भी दिखा सकते हो, आपको बीच की जरूरत ही नहीं है, शुरू का देखो लास्ट का देखो, that's it, ठीक है। दूसरा पूछ रहा अगर हम शॉर्ट पोजीशन लेते तो बताओ क्या होता। अभी हमने कौन सा बैटिंग किया, अपसाइड, बोले भूल जाओ अपसाइड बैटिंग को, एक काम करो अगर ये डाउन साइड बैटिंग होता तो क्या होता, मार्जिन तो यही आएगा, बस टेबल बना लेना और एक ये टेबल बन जाएगा, आंसर आ जाएगा, 18,000 का प्रॉफिट होगा, पर ये आपको दिखाना पड़ेगा बैलेंस, ठीक है जी। ओके सर, तो ये था हमारा मार्जिन। एक और क्वेश्चन आया था एग्जाम में, पर ये नहीं भी करोगे तो चल जाएगा, इसलिए नहीं भी करोगे तो चलेगा क्योंकि ये रिपीट क्वेश्चन है। ये वाला क्वेश्चन है हमारा टी वाई के फोर्टीन, टी वाई के फोर्टीन मतलब सर हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है कि हाँ जी देखना है, करके जाना है आपको किसी भी हालत में, ठीक है। हालाँकि इसको भी मैंने होमवर्क ही दिया था। इसमें खास बात क्या थी कि सर पहली बात हमको लॉन्ग पोजीशन है कि शॉर्ट पोजीशन, तो यहाँ से समझ में आया बॉट शब्द लिखा है, बॉट शब्द लिखा है मतलब आपका लॉन्ग पोजीशन। अब यार प्राइस हाई भी दिया लो भी दिया क्लोजिंग भी दिया, मैंने कहा था आपसे कि हाई और लो से हमको मतलब नहीं है, हमें मतलब है क्लोजिंग प्राइस, ठीक है। और हम शर्त लगा रहे हैं लॉन्ग पोजीशन, मतलब प्राइस बढ़ेगा three two nine six point five zero से ऊपर जाएगा। अब सवाल है कि इनिशियल मार्जिन कितना और मेंटेनेंस मार्जिन कितना। तो अब यहाँ लिखा है, इसने, इन्होंने सीधा इनिशियल मार्जिन बताया नहीं है, उन्होंने कहा average daily absolute change, average change दिया 10,000, मतलब एब्सोल्यूट मतलब परसेंटेज में नहीं, हमें रुपीज में देखना पड़ेगा। सर 10,000 रुपए का चेंज हुआ एवरेज, तो ये हो गया एवरेज, तो सर 10,000 रुपए का चेंज हो सकता है, यस, पर डेविएशन भी तो हो सकता है, और डेविएशन दिया है 2,000, तो बोले सर 12,000 रुपए मार्जिन का मैक्सिमम 12, मैक्सिमम स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब मैक्सिमम डेविएशन नहीं होता है, एवरेज डेविएशन, इससे ज्यादा भी तो लॉस हो सकता है।
पास्ट के हिसाब से बारह हजार रुपए का लॉस हुआ है, पर बारह हजार से ज्यादा भी हुआ, हमने तो एवरेज लिया है और ये भी एवरेज है। तो बोले सुनो ना यार, थोड़ा सा और क्यों रिस्क ले रहे हो, इसे तीन गुना ज्यादा ले लो। तो थ्री कहाँ से आया, दिया है भैया, यही फॉर्मूला आपको लगाना, थ्री टाइम्स ही लेना है। तो इस तरह से इनिशियल मार्जिन आया सोलह हजार और उसका सेवेंटी फाइव परसेंट हमको कौन सा मेंटेनेंस मार्जिन रखना, मतलब बारह हजार। और फिर ये वाला प्राइस लेना है और प्रॉफिट लॉस देखते जाना। सर कितना कॉन्ट्रैक्ट है, बोले पचास कॉन्ट्रैक्ट में काम करना है। मैंने ये क्वेश्चन बनाया नहीं हूँ क्योंकि बच्चों ने होमवर्क ले लिया था, पर प्लीज़ कर लेना, इस क्वेश्चन को कर लेना, प्रैक्टिस कर लेना at least. Okay that's it. तो मार्जिन में टोटल मिलाकर तीन क्वेश्चंस हैं, पर तीन में तो एक तो मैं समझाया हूँ आपको। ये वाला क्वेश्चन में ना कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा मिस्टेक हो रहा है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज़ देख लेना, अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है सर, तो पहला पार्ट खत्म हुआ। दूसरा फ्यूचर प्राइस इंपॉर्टेंट है। देखिए सर, फ्यूचर प्राइसिंग है क्या? फ्यूचर प्राइसिंग मतलब जैसे ऑप्शन प्राइसिंग होता ना, वैसे future pricing, theoretical future price. Sir क्या चीज़ है बताओ। एक मॉडल यूज होता है कॉस्ट ऑफ कैरिंग मॉडल या थियोरेटिकल मिनिमम प्राइस मॉडल। ये क्या बोलता है? ये, ये बोलता है कि देखो राम को लग रहा है कि रिलायंस के शेयर का प्राइस बढ़ेगा, ठीक, आज कितना है भाई? बोले आज जो प्राइस है वो है फाइव हंड्रेड, इसको बोलते हैं स्पॉट प्राइस। ठीक है सर, आज पाँच सौ रुपये प्राइस है और इसको ऐसा लग रहा है कि प्राइस बढ़ेगा। तो सर कब बढ़ेगा? तीन महीने बाद। तो सुनो ना राम, आज शेयर खरीद ले। अब शेयर खरीद ले तो बैंक में से पैसे उठाकर काम करता है, तो बैंक में रेट ऑफ इंटरेस्ट है बारह परसेंट, ठीक है, तो फाइव हंड्रेड प्लस बारह परसेंट नहीं प्लस तीन परसेंट तीन महीने के लिए ना, तो सर तीन महीने बाद पाँच सौ पंद्रह का शेयर पड़ा, सीधी सीधी पा-, तीन महीने बाद बेच देंगे, पर शेयर कितने का पड़ा? पाँच सौ पंद्रह का। बात समझ में आ रही है ना? पाँच सौ रुपये बैंक से उठाएँगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? ट्वेल्व परसेंट, हम तीन महीने के लिए उठाएँगे। तो अगर आज शेयर खरीदना है तो इंटरेस्ट सहित मुझे शेयर कितने का पड़ेगा? पाँच सौ पंद्रह रुपए का। अब मैं गया स्टॉक एक्सचेंज के पास, मैंने कहा सुनो ना, स्टॉक एक्सचेंज बोलता सुनो ना आज शेयर क्यों खरीद रहा है भाई? मैंने कहा मुझे शेयर का प्राइस ऐसा लग रहा है कि बढ़ने वाला है। तो बोले तीन महीने बाद हमसे खरीद लेना, और हमसे एक काम करना, पाँच सौ सत्रह का खरीद लेना, कॉन्ट्रैक्ट आज कर लो, आप आज मत खरीदिए, तीन महीने बाद जब बढ़ेगा तो हमसे शेयर ले जाकर बेच देना मार्केट में फाइव वन सेवन का। क्या मैं तैयार हो जाऊंगा? मैंने कहूंगा नहीं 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 नहीं, क्या बात कर रहे हो, पाँच सौ सत्रह में मैं तो बिल्कुल एग्री नहीं हूं। बोले क्यों? मैंने कहा उसकी अपेक्षा मैं शेयर नहीं खरीद लूंगा आज, आपसे कॉन्ट्रैक्ट करता हूं और मुझे शेयर आप दोगे फाइव वन सेवन का, और क्या मुझे लेना ही पड़ेगा? बोले हाँ आपको लेना ही पड़ेगा। मैंने कहा भैया छोड़ो ना यार, मैं एक काम करता हूँ, बैंक से पैसे उधार लेता हूँ, शेयर खरीद लेता हूँ, मेरा तीन में पैसा लगा तो कितना लगा, पाँच सौ पंद्रह। बैंक स्टॉक एक्सचेंज बोले आप कितने रुपए में तैयार हो? अब मैं स्टॉक एक्सचेंज को बता रहा हूँ कि देखो भाई, अगर मैं आपसे कॉन्ट्रैक्ट करता हूं तो आज मेरा क्या-क्या पैसा बचेगा, हो जाए। बोले देखो एक तो पाँच सौ रुपये बचेगा स्पॉट का, क्योंकि आज शेयर नहीं खरीदना पड़ेगा, आज नहीं खरीदना पड़ेगा, प्लस इंटरेस्ट भी बचा रहे हो आप, कितना रुपए इंटरेस्ट बचा रहे हो, पंद्रह रुपए। तो बोले ठीक है पाँच सौ पंद्रह, आप पाँच सौ पंद्रह बचा रहे हो ना, एक तो पाँच सौ रुपए क्या शेयर नहीं खरीदना पड़ेगा, साथ में उस शेयर खरीदने के लिए मुझे इंटरेस्ट का भी तो खर्चा आ रहा था, वो भी पैसा बचा लोगे आप, इंटरेस्ट बचा लोगे। लेकिन मैंने कहा सुनो ना स्टॉक एक्सचेंज, और एक दिक्कत। बोले अब क्या दिक्कत? बोले अगर मैं आज फिजिकली शेयर खरीदता हूं तो मुझे ऐसा अनुमान है कि तीन महीने में मुझे डिविडेंड भी मिलने वाला है, लेकिन अगर मैं शेयर नहीं खरीदता हूं, आज सिर्फ आपसे कॉन्ट्रैक्ट करता हूं, तो मेरा एक नुकसान है, लॉस है, और किस चीज का है, डिविडेंड का। तो बोले सुनो आप, मैं मेरी बात सुनो, मुझे आप कितने में दोगे तो मैं आपसे कॉन्ट्रैक्ट करने को तैयार हो जाऊं, मेरा ये पैसा बचा रहे हो, ये पैसा बचा रहे हो, पर आपकी वजह से मुझे डिविडेंड है टेन परसेंट, फेस वैल्यू सौ, तो दस रुपए का लॉस भी हो रहा है। तो अगर आप पाँच सौ पाँच में देने को तैयार हो तीन महीने बाद, तो राम कह रहा कि मैं कॉन्ट्रैक्ट करने को तैयार हूं। This is theoretical future price, इसको बोलते हैं एफ। बस दिक्कत क्या है, आपको ये पहचानना पड़ेगा फ्यूचर अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है। अब मैं बोलने जा रहा हूं कि सामने वाले स्टॉक एक्सचेंज से मैं, मैं किस रेट पे सहमत हो जाऊंगा, पाँच सौ पाँच। पाँच सौ पाँच में देगा स्टॉक एक्सचेंज तो मैं तैयार हूं। अब स्टॉक एक्सचेंज बोल रहा भैया आपको फाइव जीरो एट देना पड़ेगा, मतलब नहीं है। पाँच सौ आठ आपसे कॉन्ट्रैक्ट करने पर फ्यूचर आप पाँच सौ आठ का बता रहे हो, भाई शेयर खरीद लेता हूं, अगर शेयर खरीदूंगा तो मुझे फाइव जीरो फाइव का पड़ रहा है ना यार, तो ये जो फ्यूचर है ये ओवर प्राइस्ड है, ये है एक्चुअल फ्यूचर प्राइस और ये है थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस। मुझे इससे कंपैरिजन करना और फिर आर्बिट्रेज निकलेगा, वो आर्बिट्रेज मैं करवाऊंगा अभी थोड़ी देर में। ओके ओके सर, और अगर ये स्टॉक एक्सचेंज हो सकता है कि 503 में तैयार हो जाए तो मैं कहूँगा वाह स्टॉक एक्सचेंज में तैयार हूँ कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, क्योंकि फिजिकली शेयर खरीदने से मेरा 505 रुपया जा रहा है, जबकि आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट करूँगा तो 503। फ्यूचर is under price, सस्ता है, तो फ्यूचर खरीद लेंगे, शेयर खरीद लेंगे, कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे। तो यही सब है। फॉर्मूला बना spot price plus interest saved minus dividend foregone. मैं कितना देने को तैयार हो जाऊँगा, this is theoretical future price. और मैं कितना देने को तैयार हो जाऊँगा, मैं 500 मेरा पैसा बचा रहा है, इंटरेस्ट का भी पैसा बचा रहा है, पर स्टॉक एक्सचेंज आपकी वजह से मेरा डिविडेंड का लॉस हो रहा है, तो मुझे इतना, आप ऐसा कर लो या फिर फॉर्मूला लगा दो S one plus R minus D. Logical मैं आपको समझा चुका हूँ, ठीक है सर, इसी पे प्रैक्टिस हो जाए, सिंपल। सर डिविडेंड रेट दिया है बस, बाकी वही क्वेश्चन है, बस शब्द क्या है सर, शब्द डिविडेंड रेट दिया, कभी भी डिविडेंड रेट निकलेगा तो फेस वैल्यू का निकलता है। मैंने आपको बताया था डिविडेंड रेट हमेशा फेस वैल्यू पे निकाला जाता है। डिविडेंड यील्ड शब्द दिया रहेगा तो 500 पे निकलेगा। देखो ना परसेंटेज दिया है तो ये 20% इसका लूं कि इसका लूं, तो भैया रेट दिया है क्या, तो फिर इसका ले लो फेस वैल्यू का। अगर ये यील्ड शब्द दिया रहता तो हम मार्केट प्राइस का ले लेते। ओके, तो बस 500 रेट कितना, 10% पर पीरियड कितना, 6, तो 6 महीने का इंटरेस्ट और माइनस क्या कर दूँगा सर, 100 का 20% 20 रुपए, तो आंसर आ जाएगा 505। ठीक है सर, ये भी वही क्वेश्चन है, बस यहाँ यील्ड दिया हुआ, अभी ध्यान से समझना, यील्ड दिया तो सर 500 का निकलेगा। यस, डिविडेंड किसका निकलेगा सर, फेस वैल्यू का नहीं निकलेगा, मार्केट प्राइस का निकलेगा। मतलब सर 500 इंटू पाँच परसेंट, यस, पर यील्ड जब भी यील्ड दिया है तो ये हमेशा पीरियोडिकल आपको डिविडेंड निकालना पड़ेगा। यील्ड पर एनम दिया है तो सर इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व, छह महीने का डिविडेंड कितना सर, बारह रुपया पचास पैसे, तो ये आ गया पाँच सौ बारह रुपये पचास। अब यहाँ हम थोड़ा सा शॉर्टकट लगा रहे हैं, शॉर्टकट देखो कैसे लगा रहे हैं। ये जो पाँच परसेंट है ये भी पाँच सौ का निकाल रहे हो, हाँ बोलो, हाँ सर, ये जो है सर पाँच सौ का निकल रहा है और ये दस परसेंट है, ये भी फाइव हंड्रेड का है। ओके, तो सर इस हिसाब से दोनों की दोनों फाइव हंड्रेड पे ही तो निकल रहा है ना यार, पांच परसेंट भी फाइव हंड्रेड का, तो सर दस में से पांच माइनस कर दो सीधा सीधा ना यार, वही किया, दस में से पांच माइनस कर दिया क्योंकि यील्ड भी मार्केट प्राइस का निकल रहा है, रेट भी मार्केट प्राइस का निकल रहा है, तो मैं कहता हूं यार क्यों अलग अलग करूं, मैं दस में से पांच माइनस कर देता हूं, इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व कर देता हूं, तो पांच सौ बारह रुपये पचास पैसे।
मतलब सर आर माइनस डी कर दिया, यस आर माइनस डी, ठीक है सर। कंपाउंडेड एनुअली नहीं आता है तो क्यों बेकार में इसमें टाइम पास करें, बाकी जिन्होंने कर लिया आ गए तो अलग बात है। कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग आएगा, जब भी कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग आएगा भैया सुन लो, तो सीधा आ जाएगा एस आर माइनस डी यहीं कर देना बस, डिविडेंड का अमाउंट अलग से नहीं निकालना, निकलेगा ही नहीं, आर माइनस डी यहां कर देना, ten minus six into three by twelve करके करोगे, और इसको तो सॉल्व करना आपको आता है, तो फाइनल आ गया one four one four point zero seven. ठीक, ठीक है ओके। बाकी ये मैंने ऐसे प्रैक्टिस करवाया था आपसे, ज़रूरत नहीं है, ये मत करना। ठीक है सर। अब आर्बिट्रेज वाली बात है, अब आर्बिट्रेज से समझना पड़ेगा। ओके सर, चलो जी बात करें आगे। अब इंपॉर्टेंट है आर्बिट्रेज, एक बार डिस्कस करते हैं कि क्या बोल रहा है, ठीक है, एग्जाम्पल के थ्रू डिस्कस करेंगे। आर्बिट्रेज एग्जाम्पल के थ्रू डिस्कशन करना है। आर्बिट्रेज आता है, आता है, ठीक है सर, है क्या, एक बार देख ले क्या, यस, बोल रहे स्पॉट प्राइस है 500, मतलब सर आज का, यस, और सिक्स मंथ फ्यूचर प्राइस है 542, मतलब सामने वाला स्टॉक एक्सचेंज एक साल बाद हमें 542 का शेयर देने को तैयार है। अगर आज फिजिकली खरीदे तो हमको कितने का मिलेगा, 500 का, ठीक है, बट अगर हम कॉन्ट्रैक्ट कर ले तो कितने का मिलेगा, 542 का। एक बार सोच लेते हैं। और डिविडेंड है नहीं है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन परसेंट पर एनम, पहला निकालना थियर। सर ये वाला कौन सा, ये एक्चुअल एफ है, एक्चुअल, एक्चुअल एफ, ठीक है। हमें क्या निकालना है, थियोरेटिकल एफ। पीरियड कितना है, सिक्स मंथ, तो एफ निकाल रहे हैं हम लोग 500, तो सर 525। It means अगर हम आज शेयर खरीदे तो आज हमको 525 का मिल सकता है। तो सवाल बस इतना सा है, हमें कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए कि आज ही शेयर, सर आज ही खरीदना चाहिए, क्योंकि जो स्टॉक एक्सचेंज बात कर रहा है ना वो तो महंगा है यार, ओवर प्राइस है, तो यार उस पर क्यों खरीदे, इस पे ना खरीद ले, ये तो हमको सस्ते में खरीदेगा। आज ही आप बैंक से पैसे उधार लीजिए और आज ही खरीद लीजिए, और आज शेयर खरीदोगे तो इंटरेस्ट के साथ आपको 525 ही पड़ेगा ना यार शेयर, तो ठीक है। तो सिंपल सी बात, हमें लिखना पड़ेगा आर्बिट्रेज के लिए। सर क्या लिखना पड़ेगा, अब, अब देखो, देखो चाल कैसे चलोगे।
हम स्टॉक एक्सचेंज के पास जा रहे हैं, यस, और स्टॉक एक्सचेंज से पूछ रहे हैं कि छः महीने बाद का फ्यूचर प्राइस क्या चल रहा है। उन्होंने क्या बताया, 542। तो मैंने कहा स्टॉक एक्सचेंज सुनो ना, एक काम कर सकते हैं, मैं ऐसा करता हूँ आज शेयर खरीद लेता हूँ और मैं आपसे कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट मैं खरीदने का नहीं कर रहा हूँ, मैं कॉन्ट्रैक्ट बेचने का कर सकता हूँ। बोले कर सकते हो। मैंने कहा ठीक है, फिर तो ऐसा आज शेयर खरीद लेते हैं, होल्ड करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होल्ड करते हैं, छह महीने बाद, छह महीने बाद शेयर का प्राइस कुछ भी ना क्यों ना हो, हम 542 का बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया तो हम 542 का बेच देंगे। This is arbitrage. Okay, तो अब हमें सम-, सवाल बस इतना ही है। सवाल क्या है मालूम है? हमें ये डिसाइड करना पड़ता है कि इस रेट पे हमें खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट करना है कि बेचने का। सर बेचने का। हमें इस रेट पर क्या करना है, सेल, क्योंकि ये महँगा है, जो महँगा होता है उस पर हम बेचते हैं। सेल को हम वैसे शॉर्ट पोजीशन भी बोलते हैं, ये बात आप याद रखना। सेल को हम शॉर्ट पोजीशन भी बोलते हैं। ठीक है सर, काम करें, यस। तो सबसे पहले क्या लिखोगे, एक्शन। एक्शन में हम अपनी सिंपल लैंग्वेज में ऐसा लिख सकते हैं, क्योंकि एक्चुअल फ्यूचर प्राइस जो दिख रहा है 542 वो ज्यादा है किससे सर, थियोरेटिकल प्राइस से, इसलिए हम फ्यूचर, इसलिए फ्यूचर क्या है, ओवर प्राइस्ड है। इन this situation हम आज शेयर खरीदेंगे और एक कॉन्ट्रैक्ट करेंगे इस रेट पे बेचने का, सिंपल लैंग्वेज। क्योंकि आईसीएआई लैंग्वेज क्या लिखता है वो थोड़ा टेक्निकल लिखता है, पर हम संभाल लेंगे। वो लिखता है since future is over priced hence buy spot sell future. Simple वो लिखा है since future is over price, जो ओवर प्राइस है उस पर बेचेंगे, जो ज्यादा उस पर बेचेंगे, बोले ये हम बेचेंगे और स्पॉट पे हम खरीद लेंगे, that's it. Okay, तो पहला काम क्या होगा, पहला काम ये होगा कि आप डिसाइड करो कि आपको करना क्या है। सर डिसाइड हो गया, अब उसके बाद आपको प्रोसेस दिखाना पड़ेगा। प्रोसेस एक ऐसे भी दिखा सकते हो, दूसरा तरीका ऐसे भी दिखा सकते हो, मैं दोनों ही बता रहा हूं, दोनों ही बता रहा हूं। पहला, आज शेयर खरीदिए। शेयर कहाँ से खरीदेंगे सर, हम पैसा उधार लेंगे। कितना रुपए, आज शेयर का प्राइस क्या चल रहा है, 500, तो हम 500 उधार लेंगे। कितने परसेंट के हिसाब से, 10% के हिसाब से। कितने महीने के लिए सर, 6 महीने के लिए। और क्या खरीद लेंगे, शेयर, शेयर खरीद लिया, ठीक है। और आज ही के दिन और एक काम करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। कितने रुपए में बेचने का सर, 542 में बेचने का कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। दो काम हो चुका है। ठीक 6 महीने बाद हमें पक्का यकीन है कि हमारा शेयर 542 का बिक ही जाएगा।
और जो शेयर खरीदा था वो तो उधार लेके खरीदा था, तो पाँच सौ रुपये विथ इंटरेस्ट हमें पेमेंट करना पड़ेगा बैंक वाले को पाँच सौ पच्चीस। तो बताओ हमें गेन कितने का होगा? सर सत्रह रुपए का हमें प्रॉफिट होगा ही होगा किसी भी हालत में। सर सत्रह रुपए तो ऐसे भी निकल सकता था ना, five twenty five minus five forty two तो सत्रह रुपए, हाँ वैसे भी निकल सकता था, कोई दिक्कत नहीं, पर अ, आपको दिखाना पड़ेगा ना प्रेजेंटेशन। ठीक है, अब एक समस्या है। हाँ सर समस्या बोलो। सर आप कह रहे हो कि हम स्टॉक एक्सचेंज को शेयर बेच देंगे फाइव फोर्टी टू का, लेकिन सर एक्चुअल में फ्यूचर में तो शर्त लगाई जाती है ना, एक्चुअल में तो शर्त लगती है ना, तो शेयर खरीदते हैं ना तो बेचते हैं, तो आप कैसे बोल रहे हो कि फाइव फोर्टी टू का शेयर बेच दोगे? किसको बेचोगे? कॉन्ट्रैक्ट है पर एक्चुअल में शर्त लगाई जाती है। तो अब देखो उसका तरीका, मेरी बात समझना, मैं दोनों तरीके से करवाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। मैंने क्या किया था, कॉन्ट्रैक्ट किस चीज़ का किया था सर? सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट। सेल को क्या बोलते हैं सर? सेल को बोलते हैं हम शॉर्ट पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन। अब मैच्योरिटी को मान लो दो प्राइस कोई भी पकड़ लीजिए सर, प्राइस तीन सौ पचहत्तर भी हो सकता है, मन से लिया है, और एक हज़ार भी प्राइस हो सकता है, कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। देखते हैं कि शेयर का प्राइस कम होगा चाहे ज़्यादा होगा, हमें गेन कितने का होगा। तैयार हो? यस। अब मैंने यहाँ दो प्राइस लिखा, कितना कितना लिखा, थ्री सेवेंटी फाइव और वन थाउजेंड। आर्बिट्रेज में टाइम लगेगा, प्लीज समझ लेना। सबसे पहले हम शेयर बेचेंगे। सर शेयर फाइव फोर्टी टू का बेचेंगे? नहीं बेटे, फाइव फोर्टी टू का बेचना नहीं है, आपने शर्त लगाया है कि इससे गिरेगा, शॉर्ट पोजीशन लिया, गिरेगा तो फायदा। आप स्टॉक एक्सचेंज को शेयर नहीं बेचोगे, जो शेयर है ना आपके पास उसको आप एक्चुअल में मार्केट में बेचोगे। चाहे मार्केट में प्राइस तीन सौ पचहत्तर हो तो तीन सौ पचहत्तर का बिकेगा, चाहे वन थाउजेंड है तो वन थाउजेंड का बिकेगा। तो सर हम शेयर क्या करेंगे, बेच देंगे जो भी प्राइस होगा, ठीक। अब जो आपने फ्यूचर में बैटिंग किया था कौन सा, शॉर्ट पोजीशन, तो आपको या तो कम होने पे फायदा होगा, यस सर three seventy five minus five forty two कितने का फायदा होगा जरा देख लेते हैं, five forty two minus three seventy five, तो सर हमें वन सिक्सटी सेवन का प्रॉफिट होगा कम होने पे, पर बढ़ गया सर, बढ़ गया तो लॉस हो जाएगा, one thousand minus five forty two, four fifty eight का लॉस हो जाएगा। That's it. और रिपेमेंट तो करना ही पड़ेगा, और मैंने रीपेमेंट कर दिया। अब प्लस माइनस करके देखोगे तो मालूम है कितना आएगा, सत्रह रुपये।
आर्बिट्रेज करने के दो तरीके हैं, या तो एक्चुअल में जो होता है वो दिखाओ, या तो ये बुक के हिसाब से। सर हमें करना कैसे? आपको ऐसे ही करना है, ऐसे ही करना है, ऐसे ही जो मैंने करवा लिखा। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन में दो प्राइस दे देगा, इस तरह से दो प्राइस दे देगा, क्वेश्चन में ही देगा, तो फिर आपको इस तरह से दिखाना होगा। ऐसे दो ही क्वेश्चन है, ऐसे दो ही क्वेश्चन है, और उन दो क्वेश्चन को मैं सेपरेटली डिस्कस करवा दूँगा। It means फिर, फिर से बोल रहा हूँ, दो क्वेश्चन हमारे पास ऐसे हैं जिसमें जब वो बोलता है ना कि आर्बिट्रेज गेन, तो यहाँ दो प्राइस लिख कर दे देगा यार 375 और 1000, ऐसे दो प्राइस क्वेश्चन में लिख के देगा ना, तो फिर हमको ऐसे ही करना पड़ेगा। और लिख कर नहीं दिया तो फिर तो जैसे करते करते जाइए, ठीक है। हाँ सर ये थोड़ा सा मुश्किल है, ये मैं क्वेश्चन के साथ डिस्कस करूँगा। अब इस, इस मैटर पे मैं बात नहीं करूँगा, अब इस मैटर पे मैं क्वेश्चन के साथ डिस्कस करूँगा तो ज़्यादा मजा आएगा। और एक एग्जांपल लेके, हाँ और एक एग्जांपल ले लेते ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। स्पॉट प्राइस कितना है? चार सौ रुपये। सिक्स मंथ एफ, सर ये एक्चुअल एफ है क्या? हाँ जी ये एक्चुअल एफ है, एक्चुअल डिविडेंड है नहीं है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है ट्वेंटी परसेंट, तो सिक्स महीने का टेन परसेंट, तो थियोरेटिकल एफ निकाला मैंने, कितना आया चार सौ चालीस। और एक्चुअल एफ क्या चल रहा है? चार सौ पच्चीस। बताओ क्या करें सर? सवाल बस सिंपल सा यार, आज शेयर खरीदने पे चार सौ चालीस रुपया जाएगा, जबकि मैं कॉन्ट्रैक्ट करता हूं तो चार सौ पच्चीस में मुझे शेयर मिल जाएगा। सर इस पे खरीदो, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कीजिए खरीदने का। अब मैंने कहा एक काम कर, अब, अब आर्बिट्रेज कैसे करेंगे? आर्बिट्रेज में अब बताओ फ्यूचर क्या है, अंडर प्राइस की over price? Sir under price, future में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, हम फ्यूचर में खरीद लेंगे और हमें मिलेगा ही मिलेगा। कितने का मिल जाएगा? चार सौ पच्चीस का। मुझे इस चीज से फायदा उठाना है। अब मैं फायदा कैसे उठा रहा हूं सुनोगे ध्यान से। मैं क्या कर रहा हूं, मैं सोचता हूं यार ऐसा किया जाए कि आज मैं शॉर्ट सेल कर देता हूं। सर शॉर्ट सेल का मतलब क्या हो गया? किसी से आज सेल करना शेयर, तो शेयर सेल कैसे करोगे? किसी से शेयर उधार लेंगे शॉर्ट सेल, और उसको मार्केट में बेच देंगे, आज ही बेच देंगे, और उससे कहेंगे भैया छह महीने बाद हम आपको वापस करेंगे पक्का, और छह महीने बाद हम खरीद के वापस कर देंगे, हमको मालूम है हमको चार सौ पच्चीस का मिल जाएगा शेयर। मैंने शॉर्ट सेल कर दिया, पैसा कितना आया आज? तो पैसा आ गया आपके पास फोर हंड्रेड, और उसको बैंक में जमा कर दिया, कितने परसेंट के हिसाब से? टेन परसेंट के हिसाब से। तो बताओ मुझे कितना रुपया मिलेगा छह महीने बाद? चार सौ चालीस है ना।
ठीक है, 440। अब सामने वाला जिसका मैंने शॉर्ट सेल किया था वो कह रहा मेरा शेयर तो वापस करो, मैंने कहा करता हूँ। बैंक गया, 440 रुपया निकाला, उसमें से 425 रुपये स्टॉक एक्सचेंज को दिया, शेयर लिया और शेयर का शेयर वापस कर दिया, मेरा फायदा। सर इसमें लैंडिंग चार्जेस जो भी कर रहे हो आप, कोई चार्जेस नहीं, that's it. Okay start करें। सवाल है कि फ्यूचर अंडर प्राइस है कि ओवर? सर अंडर प्राइस है, अंडर प्राइस है और जो कम है कम है उसको क्या करते हैं सर, खरीदते हैं। तो लिखना पड़ेगा since future is under price hence buy future and sell spot. Sell spot का मतलब सर शॉर्ट सेल, और बाय फ्यूचर का मतलब फ्यूचर में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट। तो एक्शन तो हो गया सर, अब क्या करना, अब आपको आर्बिट्रेज करके बनना। मैं दो पॉसिबल प्राइस वाली बात नहीं करूंगा, वो मैं क्वेश्चन के साथ बात करूंगा, दो ही तो क्वेश्चन, उसके लिए क्यों कंफ्यूजन क्रिएट हो, ये वाली बात होगी। तो टुडे आज क्या करना पड़ेगा सर, आज हम शॉर्ट सेल करेंगे शेयर, तो हमारे पास चार सौ रुपये आएगा और चार सौ रुपये हम बैंक में जमा कर देंगे बीस परसेंट पर एनम के हिसाब से छह महीने के लिए। और साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट करेंगे कि हम फ्यूचर में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे, कितने में, चार सौ पच्चीस में। चार सौ पच्चीस में हमको शेयर मिलेगा, मिलेगा। ठीक छह महीने बाद हमें बैंक से पैसा वापस मिलेगा, कितना मिलेगा, चार सौ चालीस, और चार सौ पच्चीस का शेयर खरीद के वापस कर देंगे। तो बोलो हमको कितने का गेन होगा, पंद्रह रुपए का गेन होगा। हमें ये वाला नहीं दिखा रहा हूं मैं, ये वाला मैं क्वेश्चन के साथ में दिखाऊं। सर अगर डिविडेंड बीच में हो तो चलो वो भी देख लेते हैं, अगर डिविडेंड बीच में हो तो क्या होगा। स्पॉट प्राइस दिया है सर, ये एफ कौन सा वाला है, एक्चुअल एफ है। डिविडेंड पर शेयर दिया है पाँच रुपये और रेट ऑफ इंटरेस्ट है ट्वेंटी परसेंट, और आपको सबसे पहले थियोरेटिकल एफ निकालना है। सर वो तो निकाल लेंगे, S one plus R minus D, बीस परसेंट पर एनम तो छः महीने का दस परसेंट, और डिविडेंड का अमाउंट दिया पाँच रुपये, तो एफ कितना आ गया five forty five. Theoretical actual कितना है सर फाइव सेवेंटी थ्री। बोलो क्या करें सर, आज शेयर खरीदिए कितने का, पाँच सौ का, और फ्यूचर में बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कीजिए। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादा ओवर प्राइस है, वही लिखा since future is over priced hence sell future buy spot. ये काम हो गया। सबसे पहले मैंने अब क्या बताया, एक्शन। अब बात किसकी होगी, प्रोसेस। देखते हैं प्रोसेस कैसे होगा। सबसे पहले बात किसकी होगी, आज की। तो सर आज आप 500 उधार लोगे 20% के हिसाब से और शेयर खरीदोगे। खरीद लिया, और जो शेयर खरीदा है आपने उसको वैसे ही रहने दो और एक कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए 573 में बेचने का। ठीक छः महीने जब पूरे हो गए तो जो आपके पास शेयर है उसको 573 का बेच देना।
और साथ में क्योंकि छह महीने तक होल्ड कर रहा है आपको डिविडेंड भी मिलेगा, ठीक है। और पाँच सौ रुपये जो उधार लिया था उसका रीपेमेंट कर देना, आपको गेन कितने का होगा, ट्वेंटी एट का गेन हो जाए। ओके ठीक है सर, बात समझ में आती है। अगला एंड लास्ट एग्जाम्पल, उसके बाद क्वेश्चन चालू हो जाएगा। स्पॉट प्राइस कितना दिया है, फोर हंड्रेड, ठीक है सर। ये कौन सा है, एक्चुअल एफ, तो सर थियोरेटिकल तो निकाल सकते हैं फाइव थर्टी फाइव, एक्चुअल कितना है four zero seven. Future is under price, under price तो सर इस पे हम बेचने का कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और यहाँ हम सेल करेंगे। सेल का मतलब शॉर्ट सेल नहीं, इस पे हम बेच नहीं, इस पे खरीदेंगे सर, गलत हो गए। तो चार सौ सात कम है ना, तो सर बाय फ्यूचर और सेल स्पॉट, जो ज़्यादा उस पर बेचेंगे। सेल का मतलब शॉर्ट सेल। लिखा since future is under price hence buy future and sell spot. Process ये वाला मैं नहीं करवाऊंगा, ये जो कर, जो क्लास किया वो तो कर ही सकता, कोई दिक्कत नहीं, मैं ये वाले इस पर फोकस कर। सबसे पहले मैं शॉर्ट सेल करूंगा। शॉर्ट सेल करने से मेरे पास पैसा आएगा कितना रुपए, चार सौ रुपये, उसको बैंक में जमा कर दूंगा। शॉर्ट सेल कर चुका हूँ, अब चिंता किस बात की है सर, फ्यूचर में इसको पैसे वा-, शेयर वापस करना पड़ेगा ना, तो ठीक है कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे शेयर खरीदने का, कितने रुपए में, चार सौ सात में। छः महीने बाद क्या क्या होगा सर, जो पैसे मैंने इन्वेस्ट किया वो पैसा मिलेगा मुझको विथ इंटरेस्ट चार सौ चालीस, ठीक है। अब सामने वाले को शेयर खरीद वापस करना तो सर मार्केट से खरीदेंगे, मतलब खरीदने का तो कॉन्ट्रैक्ट था ही मेरे पास, चार सौ सात का खरीद के वापस कर देंगे। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है सुनो, जिसका शेयर मैंने उधार लेकर मार्केट में बेच दिया था और उसको बोला था मैं चार सौ सात रुपए में शेयर लेकर वापस कर दूंगा, वो सब ठीक है, लेकिन इसी बीच में डिविडेंड अनाउंसमेंट हो गए और डिविडेंड अनाउंसमेंट हुआ, डिविडेंड मिला, तो डिविडेंड मिला किसको, इसका नुकसान हो गया सामने वाले का, जिसका मैंने शेयर उधार लेकर बेच दिया था ना भाई, तो वो कह रहा भैया शेयर का शेयर आपने वापस तो कर दिया, डिविडेंड कौन देगा, क्योंकि आपकी वजह से मेरे, अगर मैं शेयर अपने पास में रखता तो मुझे डिविडेंड मिलता, अब तो डिविडेंड का नुकसान हो गया। तो अब मुझे पांच रुपए, मुझे, मुझे, मुझे वो पांच रुपए भी उसको देना पड़ेगा। It means share और पांच रुपए ये रख के दूंगा सामने वाले को, मेरी वजह से नुकसान है ना, तो वो पांच रुपए मेरा लॉस है। तो टोटल मिलाकर मुझे कितने का गेन हुआ, ट्वेंटी एट।
तो डिविडेंड अगर बीच में आता है तो थोड़ी सी समस्या तो आएगी भाई, ठीक है सर। तो ये सारा प्रोसेस था जो मैंने आपको करवाया, एक बार देख लें। क्वेश्चन नंबर 38 है और इतना सिंपल है, टी वाई के टू करके मैंने लिख भी दिया। मतलब सर ये हमारे आई सी ए आई का मॉड्यूल का क्वेश्चन है कि यस, टी वाई के टू। होमवर्क दिया था पर रफली कैलकुलेट कर सकते हैं। ये सर क्या है, ये स्पॉट प्राइस है 1800 और ये है 1950 एक्चुअल फ्यूचर प्राइस। पीरियड कितना है, 6 मंथ, डिविडेंड है नहीं है, 12% है, तो 1800 थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस 1800, 1.06, 1.0 ये आ गया। तो सर ये आ गया 1908, 1908 ये आ गया थियोरेटिकल। और एक्चुअल ये है एफ, सर ये ज़्यादा है तो क्या करोगे, सेल फ्यूचर, और बाई क्या करोगे, स्पॉट। बाकी तो आपको सारा प्रोसेस पता है। प्रॉफिट मैं बता देता हूँ, 1950 माइनस 1950, 1950 माइनस 1908, तो सर गेन हो गया 42 का। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन 8 नंबर के आते हैं कि सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए तो इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 39 कट कर दीजिए, रिपीट है। क्वेश्चन नंबर 40 भी कट कर दीजिए, रिपीट है। क्वेश्चन नंबर 40 भी कट कर दीजिए, ये भी रिपीट है। क्वेश्चन नंबर 41 टी वाई के फोर, इसमें एक गलती है, उस गलती की वजह से ये क्वेश्चन करवा रहा हूँ, बाकी कुछ नहीं। क्या ये क्वेश्चन हमारे आई सी ए आई का है? Yes sir, T Y के फोर है, हमारी बुक का है 41। ठीक है एक बार, yes sir. Calculate the price of 3 month P Q R future, face value दिया है 10 और सर प्राइस दिया है 220, ठीक है। 3 मंथ फ्यूचर जो है वो एक्चुअल एफ है 230, ये एक्चुअल एफ है, एक्चुअल एफ है। और यहाँ 1 मंथ बोरिंग है, यहाँ 3 मंथ बोरिंग होना चाहिए था भाई साहब, 1 मंथ बोरिंग है। और आई सी ए आई ने सुधारा है कि नहीं सुधारा है, टी वाई के फोर एक बार मैं चेक कर लूँ। सर अभी भी 1 मंथ बोरिंग ही लिखा, वो 3 मंथ बोरिंग होना चाहिए था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और रेट दिया 15% पर एनम, तो ठीक है 15%, और डिविडेंड का कोई चक्कर नहीं है, तो मैं थियोरेटिकल एफ निकाल रहा हूँ। बस यही है कि बच्चे यहाँ 1 मंथ की वजह से परेशान हैं, वो एक्चुअली 3 मंथ होना चाहिए। तो सर 15 into three by twelve divided by hundred plus one, तो ये फैक्टर आ गया। और डिविडेंड है भाई, डिविडेंड है। अब डिविडेंड कितना परसेंट दिया है? डिविडेंड दिया है 25%, बस इतना दिया है। अब मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि डिविडेंड यील्ड है कि डिविडेंड रेट है।
अब यह 25% लिखा और फेस वैल्यू भी दिया है क्वेश्चन में, अगर फेस वैल्यू दिया है अलग से तो वो कहना चाहता है डिविडेंड रेट, मतलब दस रुपए पे लेना पड़ेगा। अब बच्चों का कहना नहीं सर हम फेस वैल्यू है फाइव टू ट्वेंटी पे ले सकते तो फिर तो यार गड़बड़ हो जाएगा ना, क्योंकि डिविडेंड की यील्ड है 25% और सर रेट ऑफ इंटरेस्ट है 15%, तो ऐसे वो तो नेगेटिव आ जाएगा। तो चल रहा था, बस मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये 25% डिविडेंड रेट है, आपको फेस वैल्यू पे कैलकुलेट करना पड़ेगा। और फेस वैल्यू पर जब कैलकुलेट करते तो डिविडेंड कभी भी पीरियोडिकल नहीं होता, आपको पूरा की पूरा लेना पड़ेगा दो रुपये पचास पैसे। क्या क्या याद रखना इस क्वेश्चन में, यहाँ भले ही एग्जाम में आ गया क्वेश्चन और यहाँ 1 मंथ भी लिखा रहेगा तो इग्नोर करना, 3 मंथ का रेट कैलकुलेट। और सर एक्चुअल कितना है, एक्चुअल एफ है 220, तो बताओ क्या करें। The future is under price, तो buy future sell spot. Over price है क्या सर, 230 है ना यार, के 230, तो future is over price, sell future buy spot. उसके बाद तो प्रोसेस आप कर ही लोगे, उसके बाद प्रोसेस आपके सामने, ठीक है जी। यस, आगे चले। क्वेश्चन नंबर 42 एमटीपी में आया हुआ था। देखिए क्वेश्चन में क्या खास बात है। The share of X limited is currently selling, sir ये स्पॉट है 500, ठीक है। रिस्क फ्री रेट है 0.6% पर, पर मंथ, पर मंथ, और 3 मंथ सेलिंग प्राइस है, 3 मंथ एफ दिया है ये वाला 511, ये एक्चुअल एफ हो गया। तो आर्बिट्रेज प्रोसेस बताना, तो सबसे पहले हमको एफ निकालना पड़ेगा, डिविडेंड है नहीं। अब सुनो सुनो सुनो, तो जब एफ निकालोगे तो लिखते हैं एस वन प्लस are, तो एस तो हमको मालूम है कितना 500। अब सर आर दिया है, ये तो पर मंथ दिया है और हमको तो 3 मंथ का, तो बहुत सारे बच्चों का ये कहना था कि सर 0.6% है एक महीने का, तो इंटू 3 महीने का कर लेते, 0.6 इंटू 3, तो 3 महीने का आएगा सर 1.8%, सॉरी 1.8%। कुछ बच्चों का ये कहना था कि 1.8% आएगा, पर इंस्टीट्यूट ने इसको मंथली कंपाउंडिंग लेकर सॉल्व किया। मंथली कंपाउंडिंग 1.006 लिया, पावर 3 महीने का 3 कर दिया। सर वैसे ये पॉसिबल था कि हाँ जी यही होना चाहिए था, पर मंथली कंपाउंडिंग लेके कि आपको भी करना पड़ेगा। सर इसको रट ले क्या? हाँ भाई रटना ही पड़ेगा। अगर मंथ दे रखा, मंथ का रेट दिया है तो आपको मंथली कंपाउंडिंग लेकर काम करना पड़ेगा। इस मैटर पे भी बात हो चुकी, बाकी आर्बिट्रेज तो कर ही लोगे। ठीक सेम क्वेश्चन है ये टी वाई के six, same question, same question, इसमें भी 0.8% पर मंथ दिया है तो आपको मंथली कंपाउंडिंग लेके करना होगा। ठीक है, आर्बिट्रेज प्रोसेस आप कर लोगे, आर्बिट्रेज का मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं।
ओके, क्वेश्चन नंबर 44, ये सब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में काम आने वाले हैं। सर, अ, टी वाई के वन है क्या? यस, टी वाई के वन, ठीक है। 6 month forward price, sir F दे रखा है सर, ये एक्चुअल एफ हो सकता है, हो सकता है। बोरिंग रेट दे रखा है 8% per annum payable with monthly compounding, यहां तो बोल दिया भाई। तो सर 8% पर एनम है तो एक महीने का रेट निकालेंगे, यस, और पावर 6 करना पड़ेगा क्योंकि 6 मंथ फॉरवर्ड प्राइस दिया है। वो मांग क्या रहा भाई साहब, वो स्पॉट प्राइस मांग रहा है, स्पॉट। तो मुझे मजबूरी में ये जो एफ है ना, इसको एक्चुअल और थियोरेटिकल एक ही मानना पड़ेगा। एफ जो दिया हुआ है इसी को मैं थियोरेटिकल एफ मान के काम किया, मैंने एफ यहां लिख दिया, स्पॉट मुझे निकालना है और 8% है साल भर का, तो एक महीने का कितना, और पावर 6 किया क्योंकि मंथली कंपाउंडिंग है, कंपाउंडिंग का अच्छा खासा नॉलेज चाहिए, और आंसर कितना आ गया 200। ठीक है जी, यस सर, चलिए आगे। ओके सर, क्वेश्चन नंबर 45, हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर 45 है। आईसीएआई के मॉड्यूल में जाओगे तो आपको मिलेगा टी वाई के 3। एक बार पढ़ते हैं इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी। इस क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट है डेट, कब की बात हो रही है, 31/8/2011, मतलब सर यहां कहीं आएगा 31/8/2011, और यहां का एफ कितना दिया है 2200, एस सॉरी 2200 दिया स्पॉट प्राइस। रिस्क फ्री रेट है 8%, डिविडेंड यील्ड, और डिविडेंड यील्ड दे रखा, और देखो पर एनम दिया, पर एनम बोले जनवरी में था 3% पर एनम, फेब में था 4% पर एनम। मैं कह रहा हूं कि मुझे आगे की बात करना कि पीछे की, सर पीछे की बात से कोई मतलब नहीं, मुझे आगे का डिविडेंड यील्ड लेना है। तो आगे का मतलब अगस्त के बाद का, ये वाला मेरे किसी काम का नहीं, मुझे अगस्त के बाद का डिविडेंड यील्ड लेना है। और दिक्कत यह है ये 3% सिर्फ सितंबर का नहीं है, सितंबर में था 3% पर एनम, अक्टूबर में 3% पर एनम, नवंबर में 4% पर एनम, दिसंबर। तो अब मुझे पर एनम चाहिए डिविडेंड यील्ड, अब क्या करूं मैं, एवरेज ही लेना पड़ेगा। और मैंने एवरेज किया, और एवरेज क्या किया 3.25% पर एनम।
अब सर कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग लगेगा कि हाँ जी लिखा है कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग, तो सर उसके लिए रेट कितना दिया, आठ परसेंट। तो एफ निकालना था हमको, एफ निकाला ट्वेंटी टू हंड्रेड तो हमको मालूम है, ई आठ परसेंट का पॉइंट जीरो एट और इसका पॉइंट जीरो थ्री टू फाइव, और कितने मंथ, फोर मंथ का। फोर मंथ कैसे लिखा, दिसंबर का मांग रहा होगा शायद, यस सर इकतीस दिसंबर का मांग रहा है। इसको सॉल्व किया तो ये आया, इसका वैल्यू किस्मत से दिया हुआ है और क्या दिया हुआ है one point zero one five nine three, multiply किया तो ये आंसर आ गया। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आने की उम्मीद है, ठीक है। ओहो, वही दो क्वेश्चन जिसका मुझे इंतजार था, फोर्टी सिक्स और फोर्टी सेवन होगा। फोर्टी सेवन सर ये आई सी ए आई के मॉड्यूल में है क्या? नहीं है, पर ये मैंने कहा ना दो पॉज, दो प्राइस दिया रहेगा ना तो आपको करना पड़ेगा अच्छे से। ये दो क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद बीटा मैनेजमेंट पे आ जाएगी। देखिए क्वेश्चन, यस सर अच्छे क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन अच्छे, प्लीज कर लेना यार, दोनों ही क्वेश्चन करना पड़ेगा आपको। धीरे करवा रहा हूँ, ऐसे क्वेश्चन में तो टाइम लगेगा यार। देखा N S E fifty index future are traded rupees hundred पर इंडेक्स पॉइंट, एक इंडेक्स पॉइंट में हंड्रेड रुपीज, एक इंडेक्स पॉइंट की कीमत हंड्रेड रुपीज है, ठीक है। ऑन पंद्रह सितंबर द इंडेक्स क्लोज्ड एट वन वन नाइन फाइव, पंद्रह सितंबर को index one one nine five and December future last बारह सौ पच्चीस, तो स्पॉट दिया है वन वन नाइन फाइव और एक्चुअल एफ दिया है बारह सौ पच्चीस, ठीक है। थियोरेटिकल एफ निकालेंगे। Because the historical dividend yield on the index was, dividend yield दिया है थ्री परसेंट पर एनम और बोरिंग रेट दिया है साढ़े नौ परसेंट पर एनम, ठीक है। तो हमें कितने पीरियड का चाहिए, सितंबर से दिसंबर, मतलब तीन महीने का। और क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग, ऐसा कुछ नहीं लिखा है। बताना है कि ये अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है, तो एफ निकाले। अब मैंने एफ निकाला, यहाँ लिखा ग्यारह सौ पंचानवे, सर इंटू हंड्रेड वो बाद में कर लेंगे। Point zero nine five minus point zero three और नाइन्टी वन डेज किधर से आया सर? इस क्वेश्चन में उन्होंने नाइन्टी वन डेज, डेज में कैलकुलेट किया है, हालांकि कोई लॉजिक नहीं बनता, थ्री बाई ट्वेल्व कर सकते थे, पर यहाँ लिख दिया उन्होंने कि एक साल इज इक्वल टू तीन सौ पैंसठ दिन, तो इसलिए हमको दिन में करना पड़ेगा। तो फिर दिन काउंट कर लिया सर, सितंबर का पंद्रह दिन, अक्टूबर, नवंबर।
और दिसंबर का पंद्रह दिन, नाइन्टी वन डेज। तो यहाँ नाइन्टी वन डेज के हिसाब से कैलकुलेशन हुआ। तो ये आ गया एफ, थियोरेटिकल एफ, और उसको इंटू हंड्रेड किया तो ये क्या आ गया हमारा theoretical F in total, into hundred किया तो ये आ गया, ठीक है। हालांकि इससे भी काम हो सकता था बारह सौ चौदह। ये कौन सा है? थियोरेटिकल। एक्चुअल कितना है? बारह सौ पच्चीस। अब बताओ बारह सौ चौदह, ये बारह सौ, सर ये ओवर प्राइस्ड है, फ्यूचर is over priced. तो क्या लिखोगे? सिंस एक्चुअल फ्यूचर इतना है मोर देन किससे? थियोरेटिकल फ्यूचर इससे ज्यादा है, तो फ्यूचर is over priced. पहले नंबर पे वही पूछा था कि बताइए फ्यूचर अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है, आंसर आएगा ओवर प्राइस, और क्यों है ये भी बता दिया। दूसरा पूछ रहा क्या आर्बिट्रेज ट्रांजेक्शन पॉसिबल है, आर्बिट्रेज के लिए क्या करोगे, ठीक है। और तीसरा गेन और लॉस, तो पहले आपको एक्शन लिखना है इसमें, एक्शन, और उसके बाद क्या जाएगा प्रोसेस। तो क्या करोगे एक्शन में, क्या बताओगे? फ्यूचर क्या है? Over price, sir sell future buy spot, since future is overpriced hence buy spot and sell future, that's it, बात खत्म। Buy spot and sell future, यहां तक ठीक है, ओके। अब आर्बिट्रेज प्रोसेस हम बता रहे हैं, टुडे क्या करेंगे सर? पहले हमको आज स्पॉट खरीदना है, मतलब ग्यारह सौ पंचानवे लगेगा इंटू हंड्रेड, हमें इतना रुपया लगेगा, उसको हमने उधार लिया नाइन पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से नाइन्टी वन डेज के लिए। और इसके बाद सर हमने निफ्टी खरीदा, हालांकि निफ्टी खरीदोगे तो डिविडेंड कैसे मिलेगा? डिविडेंड है कि क्वेश्चन में? हाँ डिविडेंड भी है, डिविडेंड कैसे मिलेगा? तो इंस्टीट्यूट ने लिखा क्या है सुनो, इस क्वेश्चन में, अगले क्वेश्चन में लिखा, पर लिखा है भैया आप निफ्टी मत खरीदिए, निफ्टी खरीदेंगे तो डिविडेंड कैसे मिलेगा? बोले एक काम कीजिए, उस इंडेक्स में, इंडेक्स लिखा है कि निफ्टी लिखा है? सर एनएसई फिफ्टी, ठीक है एनएसई फिफ्टी लिखा है, तो उसी हिसाब से निफ्टी में जितने भी स्टॉक है सर पचास स्टॉक होगी, जिस प्रपोर्शन में उसी प्रपोर्शन में हमने खर्च किया, उसी प्रपोर्शन में हमने स्टॉक खरीदा, और कितने रुपए के खरीदा? एक लाख उन्नीस हजार पांच सौ के स्टॉक खरीदा। अब तो डिविडेंड मिलेगा ना, यस सर। ये बात अगर हमको समझ में नहीं आई तो बाय बाय शेयर्स लिख दो यार, बाय स्टॉक लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। और क्या दो पॉसिबल प्राइस दिया हुआ है? हाँ सर, बारह सौ साठ और ग्यारह सौ पचहत्तर। तो अब हम सेल फ्यूचर नहीं लिख रहे, सेल का दूसरा मीनिंग क्या बताया था मैंने, शॉर्ट पोजीशन। तो अब मुझको लिखना पड़ेगा यहाँ शॉर्ट पोजीशन, मतलब डाउन साइड बैटिंग कम होगा तो फायदा, ठीक है। अब दो पॉसिबल मतलब बारह सौ पच्चीस से कम होगा तो फायदा, ठीक है। बारह सौ साठ और ग्यारह सौ पचहत्तर दो प्राइस दिया है, तो अब यहाँ हमें किसी और तरीके से करना होता है क्वेश्चन।
पहला काम क्या करें सर? पहला, क्या आपने शेयर्स खरीदा है? हाँ, 1195 का, उसको बेचो। अगर 1260 है तो मार्केट में 1260 का बेच देना, अगर 1175 तो 1175 का बेच देना, इंटू हंड्रेड कर देना, इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड करके सर ये पैसा आया। उसके बाद क्या आपने लोन लिया था? हाँ, ग्यारह सौ पंचानवे इतना लोन लिया था, तो उसको विथ इंटरेस्ट वापस कीजिए। इंटरेस्ट का रेट क्या था? 9.5%, कितने पीरियड का? 91 डेज का। तो विथ इंटरेस्ट हमने वापस भी कर दिया, दो काम हो चुका। अब आ जाते हैं फ्यूचर में, और शेयर्स खरीदा तो डिविडेंड भी मिलेगा, तो डिविडेंड भी मिला हमको एक लाख उन्नीस हज़ार तीन परसेंट नाइन्टी वन डेज का, तो सर डिविडेंड भी मिल गया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल सिंपल है। जो हमारे पास शेयर्स था उसको मार्केट में बेचा, ओके, साथ में हमने जो लोन लिया था उसको वापस किया, और साथ में हमको डिविडेंड भी मिला। बस और एक चीज बाकी रहेगी, प्रॉफिट और लॉस। आपने शर्त लगाया था 1225 से नीचे जाएगा और 1260 हो गया, तो सर यहाँ तो लॉस हो गया। 1225 माइनस 1260 इंटू सौ, one two two five minus one two six zero into सौ, सर थर्टी फाइव हंड्रेड का लॉस हो गया, ठीक है। और सर अगर 1175 हो गया तो प्रॉफिट 1225 माइनस 1175 इंटू हंड्रेड, सर 5000 का प्रॉफिट हो गया। दोनों तरफ से आर्बिट्रेज उतना ही आएगा, ठीक है। ओके सर, अच्छा क्वेश्चन है, मैंने पहले भी कहा था इसको अच्छे से करके जाना पड़ेगा। चलिए आगे, क्वेश्चन नंबर 47 तो और भी डेंजर क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 47 मेरे ख्याल से बीटा मैनेजमेंट से पहले का ये लास्ट क्वेश्चन है, आराम से हो जाए। बड़े suppose current price of index तेरह हजार आठ सौ, तेरह हजार आठ सौ, ठीक है। आगे यील्ड मतलब डिविडेंड यील्ड 4.8% पर एनम, 4.8% पर एनम डिविडेंड मिलेगा, ठीक है। 6 मंथ फ्यूचर, सर ये एक्चुअल एफ है, एक्चुअल एफ है, एफ यहाँ लिख दूं, एक्चुअल एफ है 14340, एक्चुअल एफ है, ठीक है सर, 14340 एक्चुअल एफ हो गया। अब सुना ध्यान से, एज्यूमिंग रिस्क फ्री रेट कितना है 12%, तो आर मिल गया, डिविडेंड मिल गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जो mister X an arbitrager can earn an abnormal rate of return irrespective of outcome after 6 month. बोले 6 महीने बाद प्राइस कुछ भी क्यों ना होता हो, आर्बिट्रेज गेन बताइए। सबसे ज्यादा क्या दो प्राइस दिया है? यस, 10,200 और 15,600। तो सर हमको दूसरे वाले तरीके से करना पड़ेगा। उससे भी ज्यादा बेकार चीज यहाँ क्या लिखा है, ये वाला शब्द।
50% of stock included in index shall pay dividend in next 6 month. मतलब क्या हुआ, अगर मैं इंडेक्स खरीद रहा हूं या ऐसा पोर्टफोलियो बना रहा हूं जिसमें इंडेक्स में जितने होंगे उतने ही उसी प्रपोर्शन में मैंने शेयर होल्ड किया, तो क्या मुझे डिविडेंड सारे शेयर्स पे मिल रहा है? नहीं सर, मुझे सारे शेयर्स पे नहीं मिल रहा है, सिर्फ 50% पे मिल रहा है, 50% पे डिविडेंड मिल रहा है। ठीक है, अगर 50% ही शेयर्स, तो मुझे क्या करना है, मुझे जो भी डिविडेंड निकालूंगा उसका 50% कर लूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। It means मुझे डिविडेंड का अमाउंट निकालना पड़ेगा। 13,800 जो लगाया मैंने इन शेयर्स पर, 13,800 लगाया, तो पर 13,800 पे डिविडेंड नहीं मिल रहा, 50% स्टॉक पे डिविडेंड मिल रहा है, इसलिए इंटू क्या किया, 50%। और कितना मिल रहा है सर, 4.8% सर, पर ये तो पर एनम है ना, तो इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व होना चाहिए। बच्चों का बहुत सारा बच्चों का जस्टिफिकेशन है कि नहीं सर वो सही लिखा है तो भैया सही है तो सही है। इंस्टीट्यूट ने इसको सिक्स बाई ट्वेल्व नहीं किया है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। और जिनको ऐसा लगता है कि आईसीएआई ने सही किया तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो बात ही खत्म हो गई। मेरा अलग कॉन्सेप्ट है, इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व होना चाहिए मेरे ख्याल से, मेरे हिसाब से। तो डिविडेंड का अमाउंट निकालना पड़ा, उसकी वजह सर आप तो सीधा कर सकते थे ना 1.06 ऐसा करके कर सकता था, पर 50% ही डिविडेंड मिल रहा है ना, इसलिए वजह से मैंने यहाँ डिविडेंड का अमाउंट निकाला। मेरी नज़र में ये गलत है, पर वैसे ही करवा रहा हूँ जैसे इंस्टीट्यूट ने। बस यही एक चीज़ है जो मुझे पसंद नहीं आई। तो सर एफ निकल गया, थियोरेटिकल एफ 14296, एक्चुअल है 14340। बोलो क्या है सर, 142 ये है थियोरेटिकल, वो एक्चुअल। सर ये तो ओवर प्राइस्ड है, यस, तो सेल करेंगे और बाई करेंगे। Since future is over price and sell future and buy spot. यहां तक कोई दिक्कत। इस क्वेश्चन में और एक दिक्कत है, also calculate implied risk free rate. जब भी इंप्लाइड रिस्क फ्री रेट मांगेगा, कॉन्सेप्ट बहुत ढंग से समझाया हूं, लेकिन मैंने एक चीज रटवाया हूं, जब भी इंप्लाइड रिस्क फ्री रेट मांगेगा तो आप बोरोइंग मत लेना। मतलब सर, मतलब समझा रहा हूं, समझा चुका हूं ये अच्छे से। प्रोसेस क्या होगा, प्रोसेस वही होगा कि बाय करेंगे स्पॉट, सेल करेंगे फ्यूचर। सेल का मतलब कौन सा पोजीशन लेना पड़ेगा आपको, सर शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा, मतलब 14340 से नीचे जाएगा तो प्रॉफिट।
दो पॉसिबल प्राइस दिया, दस हजार दो सौ और पंद्रह हजार छह सौ। ठीक है, तैयार हो? यस सर। सबसे पहले जो स्पॉट खरीदा था उसको बेचो, दस हजार दो सौ है तो दस हजार दो सौ मिलेगा, पंद्रह हजार छह सौ तो पंद्रह हजार छह सौ मिलेगा। दूसरा क्या करें सर, रिपेमेंट करते हैं ना, रिपेमेंट का तो चक्कर ही नहीं है, रिपेमेंट का छोड़ दो। इसके अलावा और सर डिविडेंड भी मिलेगा, डिविडेंड तो उतना ही मिलेगा, three three one point two zero three three, चाहे शेयर का प्राइस कुछ नहीं। अब प्रॉफिट लॉस निकाल लेते हैं सर, इससे कम हुआ तो प्रॉफिट और इससे बढ़ गया तो लॉस, ये भी निकल गया। अब हम यहाँ रिपेमेंट मानते थे ना, रिपेमेंट नहीं होगा, हम ये मान के चल रहे हैं कि हम अपने पैसे लगे लगे। सर ये कब मानेंगे, जब भी रटवाया था मैंने इंप्लाइड रिस्क फ्री रेट दिया है तो, मांगा है तो इंप्लाइड रिस्क फ्री रेट मांगा है। सर ये तो रिस्क फ्री रेट है बेटे, ये रिस्क फ्री रेट है। वो कह रहा है कि देखो ना हम किसी भी हालत में ये कमाएँगे, मतलब हम रिस्क फ्री कितना कमा रहे हैं वो पूछ रहा है। इसके पीछे जबरदस्त लॉजिक दिया हुआ हूं, चाहो तो लेक्चर देख लेना। इसके पीछे मैं लॉजिक यहाँ नहीं समझा सकता, यहाँ काम की चीज समझाऊंगा। अगर क्वेश्चन में इंप्लाइड रिस्क फ्री रेट मांगा है तो यहाँ बोरोइंग नहीं लूंगा, मैं सीधा जितने का स्पॉट खरीदा था उतना ही माइनस कर दिया। तो सर ये आ गया आठ सौ इकहत्तर, चाहे कुछ भी क्यों ना हो आठ सौ इकहत्तर रुपया बीस पैसा कमाएंगे कमाएंगे। कितना लगा के तेरह हजार आठ सौ परसेंटेज निकल सकता है। ये रिस्क है कि रिस्क फ्री है? सर रिस्क फ्री है, yes. Implied risk free rate कितना निकल गया, twelve point six three percent. इस क्वेश्चन में क्या क्या खास बात याद रखना, बड़ी दिक्कत वाला क्वेश्चन है ये। पहला याद रखना है, याद रखना है कि यार डिविडेंड तो हमको पूरा लेना पड़ेगा। दूसरा याद रखने वाली बात है कि यहाँ आप वन प्लस are मत कर देना, मतलब यहाँ मैंने बोरो वाली बात लिखा ही नहीं है। देखो मैंने लिखा बाय, मैंने बोरो वाली बात नहीं लिखा है। ओके सर, that's it, खत्म। तो ये लास्ट वाला क्वेश्चन प्लीज। अब हम आ गए हैं बीटा मैनेजमेंट। ठीक है सर, अब हम बीटा मैनेज, एक घंटा लगेगा बीटा मैनेजमेंट कम से कम। अब देखते हैं, तो अब बात करते हैं बीटा मैनेजमेंट। सर होता क्या था बीटा मैनेजमेंट, सुनो। बीटा मैनेजमेंट हमने ऑलरेडी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में पढ़ रखा है, तो बिल्कुल ध्यान से समझना कि बीटा मैनेजमेंट है क्या। हमने एक पोर्टफोलियो बनाया, ठीक है सर, इसमें बहुत सारे स्टॉक है। आप कितना भी डाइवर्सिफाई कर लीजिए, कितना भी डाइवर्सिफाई कर लीजिए, अगर मार्केट डाउन होगा, अगर निफ्टी डाउन होगा तो ये सारे के सारे स्टॉक्स डाउन होंगे। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये। और अगर इन स्टॉक का पोर्टफोलियो बीटा ज्यादा रहेगा तो और ज्यादा स्पीड से डाउन होगा।
तो यार इसको मैनेज कैसे करें, सबसे बड़ी बात है इसको मैनेज कैसे किया जाए। एक तरीका यह है कि सर स्टॉक्स बेच दो और फिर बाद में खरीद लेना, ट्रांजेक्शन कॉस्ट का दिक्कत था। तो फिर हमने कहा यार कि चलो यार हो जाता है बुरा तो हो जाए, कब कब बुरा होगा, जब निफ्टी गिरेगा तो ये भी गिरेगा तो लॉस होगा। तो एक काम करो ना यार, जब निफ्टी गिरा, किस बात का डर सर, निफ्टी के गिरने का, मार्केट के गिरने का, तो चलो ना उसी में बैटिंग कर लेते हैं, उसी में शर्त लगा लेते हैं। यस, एक तरीका था इसमें से कुछ स्टॉक्स, अ, बेच दीजिए, दूसरे स्टॉक्स खरीद लीजिए, रिस्क फ्री डाल, वो आपने कहाँ पढ़ा, पोर्टफोलियो में। तो यहाँ क्या टारगेट है, यहाँ टारगेट है कि स्टॉक्स को जैसे कि वैसे रहने दो, इसको छुओ मत। किस बात का डर है, निफ्टी के गिरने का, तो उसी में शर्त लगा दो निफ्टी गिरने का शर्त, शॉर्ट पोजीशन। निफ्टी गिरेगा तो ये भी गिरेगा, पर इसके गिरने से प्रॉफिट हो जाए, लॉस होगा, पर निफ्टी के गिरने से प्रॉफिट हो जाएगा ना यार। बस बात खत्म करो। आप हेज कर रहे हैं, और किसके थ्रू हेज कर रहे हैं सर, हेजिंग कर रहे हैं हम किसके थ्रू, फ्यूचर के थ्रू। तो ये सारी बातें मैंने समझा, स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर क्या होता, निफ्टी वगैरह की मैंने बात किया, ओके। और ये बात कहानी, और मैंने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालने का फॉर्मूला, हालांकि इस फॉर्मूले पे बहुत सारी हमारी बातें हुई है, ये फॉर्मूला डिराइव कैसे हुआ है, बिना फॉर्मूले के हो सकता है कि हो सकता है, पर फिर भी हमने ये फॉर्मूला डिराइव किया था। और कैसे किया था, value of portfolio, target beta minus beta of portfolio. भाई रिवीजन चल रहा है, ये अच्छे से करवाया हूँ। Divided by F into M into beta of future. Sir और इसको एक्सप्लेन करोगे, एक्सप्लेन कर देता हूँ एक एग्जाम्पल के थ्रू। एग्जाम्पल नंबर 28 देखा, कंसीडर अ फंड मैनेजर कितने रुपए का 500 लाख रुपया लगाया है, और 500 लाख में कुछ पैसा बॉन्ड्स में लगाया है सर, कुछ पैसा इक्विटी में लगाया, कुछ पैसा कैश है हमारे पास, कैश। और इसका बीटा 0.8, इसका बीटा है 4, इसका बीटा है 0, कैश का बीटा 0 ही होना चाहिए। तो टोटल पोर्टफोलियो मेरे पास कितने का है, 500 का। ठीक है। निफ्टी फ्यूचर जो ट्रेड हो रहा है वो कितने में ट्रेड हो रहा है, 5750, और लॉट साइज कितना है, 50। और आपको ऐसा लग रहा है कि मार्केट क्रैश होगा, मार्केट डाउन जाएगा, तो ये पोर्टफोलियो भी तो डाउन जाएगा। तो सबसे पहले हमको बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकालना है, और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो हमने निकाल लिया। टेबल बना के भी निकाल सकते हैं, एक सौ पचास into point eight weighted average, sir two point six four आया। इस 2.64 का मतलब क्या है सर? इस 2.64 का मतलब ये है, अगर मार्केट 1% से गिरेगा ना, तो जो पोर्टफोलियो है ये 2.64% से गिरेगा। बिल्कुल सही।
ठीक है, मतलब सर ये बहुत ज़्यादा रिस्की है, यस मार्केट गिरेगा तो ये भी गिरेगा, जबकि आपको मालूम है कि मार्केट क्रैश होने वाला है, तो ये बीटा क्या करेंगे सर, कम करने की कोशिश करेंगे। तो दूसरा क्वेश्चन है कि बताइए अगर हमको बीटा पॉइंट फाइव रखना है, कम करना है, तो निफ्टी में क्या करेंगे सर, शॉर्ट पोजीशन लेंगे, वही मैंने करवाया हूँ। तो सबसे पहले मैंने क्या निकाला, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, यहाँ क्या लिखा जाता है, वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो, ये क्या है, टारगेट बीटा, बीटा कितना रखना है, माइनस बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, नीचे F into M into beta future, ये नहीं भी लिखोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। तो आंसर आ रहा फ्रैक्शन में आएगा, मैंने 372 कॉन्ट्रैक्ट सोल्ड। सर इसका लॉजिक, लॉजिक सब बता चुका हूं, मुझे अभी लॉजिक नहीं बताना, अभी आपको अच्छे से पता है कि हमें करना कैसे। सर 372 कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट करेंगे, मतलब 1070 लाख रुपए का हमने शॉर्ट पोजीशन ले रखा है। यस सर, भगवान ना करे मार्केट 10% से गिर गया, मार्केट 10% से गिरा, तो सर यहां कौन सा पोजीशन लिया हमने, शॉर्ट, और पोर्टफोलियो में हमारा कौन सा पोजीशन था, लॉन्ग। तो मार्केट के गिरने से इधर तो लॉस हो जाएगा, इधर भी लॉस होगा, इधर प्रॉफिट होगा सर, क्योंकि हमने यहाँ शॉर्ट पोजीशन ले रखा, इधर 107 लाख का प्रॉफिट होगा, यहाँ 132 लाख रुपए का लॉस होगा, क्योंकि ये 10% से गिरेगा तो ये 26.4% से गिरेगा। तो ओवरऑल लॉस मेरा कितने का है, 25 लाख का। परसेंटेज में बताइए, 25 लाख डिवाइडेड बाय 500, सर 5% का लॉस है, 500 लाख ही है। तो सर ओवरऑल की बात करो, मार्केट गिरा 10% से तो पोर्टफोलियो गिरा 5% से, तो मेरा पोर्टफोलियो बीटा अचीव हो गया 0.5। हालांकि ये सब्सटांशिएट करने के लिए बहुत कम आता है, हमें अधिकतर नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालने के लिए आता है और वो हमसे अच्छे से बनता है, ठीक है। फिर ऐसे ही मैंने कहा कि अगर पोर्टफोलियो कंप्लीट हैज करना है, कंप्लीट हैज मतलब टारगेट बीटा कितना रखना है, 0। फिर बीटा 3 रखना है, तो बस वैसे ही मैंने क्वेश्चन बनाते गया और आपको समझाते गए कि कंप्लीट हैज, कंप्लीट हैज की तो मैंने बात ही नहीं किया, कंप्लीट हैज की बात किया कि आगे किया होगा, किया ही नहीं। सीधा पोर्टफोलियो बीटा 3 रखना है, तो इस बात को भी मैंने प्रूव करके बता दिया। हमें एग्जाम में क्या आता है, हमें आता है नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालना, ये आपको आना चाहिए। लॉन्ग कर रहे हैं कि शॉर्ट, ये फॉर्मूला इतना अच्छा है कि अगर माइनस में आया तो शॉर्ट आ जाएगा, अगर प्लस में आया तो लॉन्ग आ जाएगा। फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा। ओके सर, चलिए जी आगे। यस, क्वेश्चन नंबर 56 गलती से आ गया था, ये कट कर दीजिए, करने की जरूरत नहीं है। आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 50। ठीक है सर, अब क्वेश्चन नंबर 50 में पढ़ रहा हूँ, अब इंपॉर्टेंट है सर। 1 अप्रैल 2019 को पोर्टफोलियो में 4 सिक्योरिटी दिखाई दे रही, ए, के, एस और पी।
और सर सबका मार्केट प्राइस दिया है, नंबर ऑफ शेयर्स दिया और सबका बीटा भी दिया हुआ है। तो पहले नंबर पे क्या पोर्टफोलियो बीटा निकल सकता है, तो टेबल बना के निकाल लो प्लीज, और प्लीज टेबल बनाकर निकालना। उसकी वजह क्या है भाई साहब, नंबर चाहिए, नंबर ऐसे तो नहीं मिलेंगे। तो मैंने सबसे पहले स्टॉक लिखा, नंबर ऑफ शेयर्स लिखा, मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया नंबर ऑफ शेयर्स को, तो ये सर वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो आ गया। वेट किया, बीटा किया, बीटा से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। इसका नंबर मिलता है। सिंपल है, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो में बिल्कुल किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी, इसलिए क्योंकि ये ऑलरेडी हमने पोर्टफोलियो में किया हो। अब बोल रहा कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब रेट ऑफ रिटर्न आपको 16% पर एनम लेना, कंपाउंडेड कंटिन्यूसली मतलब एक्सपोनेंशियल का यूज करोगे। काशी को ये लग रहा कि फ्यूचर में प्राइस गिरेगा तो आपके पास आया current Nifty value, current Nifty value मतलब एस, एस दिया हुआ है 9380 और जो फ्यूचर लॉट साइज दिया है 25 और फ्यूचर जो सितंबर का है करंटली कोटेड, करंटली कोटेड का मतलब स्पॉट नहीं है, जो फ्यूचर ट्रेड हो रहा है वो आज किस रेट पे ट्रेड हो, ये सर ये है स्पॉट, और सितंबर का फ्यूचर आज किस रेट पे ट्रेड हो रहा है 9540 और अक्टूबर का फ्यूचर 9820। मांग क्या रहे हो भाई? पहला बीटा ऑफ पोर्टफोलियो मांगा सर, वो तो निकाल लिया। दूसरा थियोरेटिकल वैल्यू ऑफ फ्यूचर कब कब का, बोले सितंबर का और अक्टूबर का। सितंबर मतलब सर अप्रैल चल रहा है, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, 6 महीने और 7 महीने हो रहे हैं क्या? सितंबर मतलब 6 महीने का फ्यूचर, ठीक। डिविडेंड है नहीं है सर, एस ई तो ये किया, ई पॉइंट जीरो एट का वैल्यू दिया होगा क्वेश्चन में, सर दिया one point zero eight three three, one point zero eight three तो सर ये आ गया one zero one six one point five three, बिल्कुल सिंपल। ऐसे ही यहाँ पॉइंट जीरो नाइन थ्री, अब दिक्कत क्या है, 7 महीने का पॉइंट जीरो नाइन थ्री का भी वैल्यू दिया, वाह लॉटरी लग गई, ये आ गया। सर ये थियोरेटिकल एफ है क्या? Yes theoretical F. Point number 3 important है। The number of Nifty contract that he would have to sell if he desired, कितना है करना 150%। तो करना क्या है, जो वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो है इसको सीधा 150% से मल्टीप्लाई कर देना, ये आ गया, इसको यहाँ लिख देना value of portfolio. Target beta कुछ नहीं बोला तो 0, और पोर्टफोलियो बीटा दिया है 0.92। अब सवाल है कि यहाँ क्या लिखना है, 9820 ये आया कहाँ से? तो सुनो मेरी बात, सर कौन सा वाला फ्यूचर लेना है हमको, कब के लिए हैज करना? बोले अक्टूबर के लिए हैज करना। अब अक्टूबर के लिए हैज करना तो सर ये वाला लेके नहीं ना बेटे, ये तो थियोरेटिकल है, क्या एक्चुअल दिया हुआ है? यस, 9820। सर अगर एक्चुअल नहीं दिया होता तो, तो फिर मुझे मजबूरी में ये लेना पड़ता, पर एक्चुअल दिया तो एक्चुअल यूज करूंगा। 9820 25, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट आ गया और दो कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट आ गया। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, देखोगे इसको। क्वेश्चन नंबर 49 हमारे बुक का क्वेश्चन है 49 और आईसीएआई मॉड्यूल में मिलेगा टी वाई के 13। तैयार हो? 1 अप्रैल 2015 को एबीसी दिया, मार्केट प्राइस दिया, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, बीटा दिया, तो मेरे ख्याल से बीटा ऑफ पोर्टफोलियो तो निकल ही जाएगा, कोई रोक नहीं सकता। अच्छा, इसको मैंने होमवर्क दे दिया, इसी के जैसा कोई क्वेश्चन मैंने आगे करवाया होगा तो प्लीज़ देख लेना, क्योंकि पिछला क्वेश्चन करवाया तो इसको मैंने होमवर्क दे दिया था, तो आप इस पर प्रैक्टिस कर लेना, कुछ स्पेशल है नहीं। इसी का जैसा क्वेश्चन कोई आगे करवाया होगा मैंने, अब टेंशन। क्वेश्चन नंबर 52 अच्छा क्वेश्चन है ये भी, पर 52 भी मैंने नहीं करवाया, होमवर्क दिया, मतलब इस टाइप का क्वेश्चन मैंने पक्का पक्का आगे करवाया होगा और पक्का ये वाला क्वेश्चन करवाया। ठीक है, तो आप चिंता मत करो कि सर वो दो क्वेश्चन आपने छुड़वाया तो ये वाला करवा लेना। ये कौन सा है? टी वाई के ट्वेल्व। देखिए एक बार, यस। तो भाई नंबर ऑफ शेयर्स दिया है एबीसी का, मार्केट प्राइस दिया, बीटा दिया, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो तो हम वैसे भी निकाल लेंगे, और वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो है 5000 लाख, ये तो हमको वैसे भी निकालना था। पहले नंबर पे बीटा ऑफ पोर्टफोलियो ही मांगा था। अब दूसरे नंबर पे अब, अब इंपॉर्टेंट है क्या लिखा है, देखो the investor, the investor thinks that risk of portfolio is very high, 1.3 है, हाई तो है, और हम इसको रिड्यूस करके करना चाहते हैं 0.91। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करना है। इस कंसिडरिंग दो अल्टरनेटिव है, पहला पोर्टफोलियो और दूसरा अल्टरनेटिव है हमारा डेरिवेटिव। पहला कितने लाख का पोर्टफोलियो, बोले 5000 लाख का पोर्टफोलियो है। तो पहला एक काम करो, बोले डिस्पोज ऑफ कर दीजिए, बोले आप निफ्टी विफ्टी के साथ मत खेलो, कोई फ्यूचर के फ्यूचर हेजिंग मत करो। बोले जो आपके 5000 लाख का पोर्टफोलियो है ना, उसमें से कुछ सिक्योरिटी को डिस्पोज ऑफ करके रिस्क फ्री स्टॉक ले लीजिए। कुछ स्टॉक बेचना है और उसकी जगह रिस्क फ्री लेना है। एक्स लेकर भी कर सकते हो, मैंने इसको एक्स लेके नहीं करवाया, मैंने सिंपल तरीके से करवाया। ये पोर्टफोलियो में हमने सीखा वेट निकालना है तो target beta divided by beta of portfolio. Target beta है 0.91 और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो है 1.3, तो कितना आ गया पॉइंट फाइव, पॉइंट सेवन।
तो जो रिस्की स्टॉक है उसमें पाँच हजार लाख का point seven thirty five hundred lakh risky stock में रखना है, पंद्रह सौ लाख बेचना है और पंद्रह सौ लाख रुपए कहाँ लगा देना हमको, रिस्क फ्री स्टॉक में लगा देना। सिंपल सी बात। सर ये एक्स लेके कर सकते हो, वो भी मैंने करवाया हूँ, आप एक्स लेकर भी कर सकते हो। बाकी ये फॉर्मूला मैंने आपको पोर्टफोलियो में भी डिस्कस कर किया। हालांकि पोर्टफोलियो चैप्टर में मैंने कहा कि हम एग्जिस्टिंग स्टॉक को नहीं बेचेंगे, पर यहाँ एग्जिस्टिंग स्टॉक को बेचा जा रहा, प्लीज ध्यान रखना। तो इसलिए रिस्की स्टॉक्स में पैंतीस सौ लाख, मतलब सर ये जो पांच हजार लाख रुपए है इसमें से हम पंद्रह सौ लाख के स्टॉक बेच देंगे, यस, और किस में डाल देंगे, रिस्क फ्री में। तो सर पंद्रह सौ लाख का कौन सा स्टॉक बेचेंगे, ए बेचेंगे कि बी बेचेंगे कि सी बेचेंगे, रेशो में, और किस रेशो में, इसी रेशो में बेच देंगे। तो पॉइंट नंबर टू में ये पूछा है, बताइए रिस्क फ्री सिक्योरिटी कितने रुपए का एक्वायर करोगे, तो आंसर कितना जाएगा, पंद्रह सौ लाख। उसके बाद क्या पूछा है, अल्टरनेटिव, ये मैंने कहा ना एक्स लेकर करवाया हूं। टारगेट बीटा कितना रखना, पॉइंट नाइन वन, पांच हजार लाख का बीटा वन पॉइंट थ्री, इसमें से कुछ स्टॉक बेच देंगे और कुछ जितना बेचोगे उतना रिस्क फ्री खरीद लोगे, रिस्क फ्री का बीटा जीरो है और हमारे पास पोर्टफोलियो पाँच हजार का पाँच हजार ही रहेगा। ऐसे करके भी कर सकते हो अगर करना चाहो तो। अब सवाल ये है कि पांच हजार लाख पंद्रह सौ लाख जो बेचोगे वो कौन सा वाला बेचोगे, number of shares of each company. तो एबीसी वेट दिया हुआ है तो पंद्रह सौ लाख का मैंने उसी वेट में ले लिया। नंबर ऑफ शेयर्स पूछा तो एक शेयर का कीमत मालूम है पाँच सौ, साढ़े सात सौ, दो सौ पचास, तो चार सौ पचास लाख डिवाइडेड बाय पाँच सौ, तो कितने point nine zero lakh shares A के बेचेंगे, ये बेचेंगे वन पॉइंट टू जीरो और ये बेचेंगे पॉइंट सेवन फाइव। यहां तक था पोर्टफोलियो। अब बोले अगर हमको निफ्टी के थ्रू बीटा मैनेज करना है तो कैसे करेंगे, तो ठीक है ये तो हमारा फॉर्मूला है। वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो पांच हजार लाख, टारगेट बीटा रखना point nine, existing beta one point three zero, F है eight one two five. Sir F कहां से आया, दिया होगा ना यार क्वेश्चन, ये एट वन टू फाइव और मल्टीप्लायर है टू हंड्रेड, आंसर आ गया माइनस वन ट्वेंटी, मतलब एक, एक सौ बीस कॉन्ट्रैक्ट क्या करोगे, सोल्ड। ठीक है सर। और ये बोल रहा है कि value of portfolio beta for two percent, अगर, अगर फिर से बोले पोर्टफोलियो का बीटा निकालिए, अगर निफ्टी दो परसेंट से बढ़ता है तो, अब देखो कैसे किया, यहां से देखो निफ्टी दो परसेंट से बढ़ रहा है, मार्केट में कितना पैसा लगाया, उन्नीस सौ पचास लाख। सर ये उन्नीस सौ पचास कहां से आया, एक सौ बीस कॉन्ट्रैक्ट आपने, या इस, इसी को देख लो ना यहाँ ऊपर ये वाला एरिया देखो उन्नीस सौ बीस आएगा।
Point nine one minus one point three zero तो पाँच हज़ार, उन्नीस सौ पचास लाख, सॉरी। तो सर यहाँ हमने 1950 लाख का शॉर्ट पोजीशन लिया है और पोर्टफोलियो में 5000 लाख का आपका लॉन्ग पोजीशन। अब अगर मार्केट बढ़ा तो यहाँ तो आपका डाउन साइड बैटिंग था, यहाँ तो लॉस हो गया, 1950 लाख का दो परसेंट, थर्टी नाइन लाख का लॉस हो गया। पर मार्केट के बढ़ने से ये भी तो बढ़ेगा, कितना? दो परसेंट से नहीं बढ़ेगा, इसका बीटा कितना है 1.3, तो two into one point three sir two point six percent से बढ़ जाएगा। तो टू पॉइंट सिक्स परसेंट यहाँ एक सौ तीस लाख का गेन हो गया और यहाँ थर्टी नाइन लाख का लॉस हो गया। तो ओवरऑल क्या हो गया सर? ओवरऑल गेन हुआ नाइन्टी वन लाख का, कितने पे? पांच हजार पे। तो बोलो परसेंटेज कितना आ गया सर? One point eight two percent, one point eight two percent का गेन हुआ, जबकि मार्केट दो परसेंट से बढ़ा तो मेरा पोर्टफोलियो one point eight two percent से बढ़ा। तो percentage change in portfolio divided by percentage change in market, तो क्या बीटा पॉइंट नाइन वन अचीव हो गया? यस। अब बच्चों को ये प्रेजेंटेशन पसंद नहीं आ रही थी तो फिर मैंने ऐसे कर लिया, तो आप इसको देख सकते हो। 91 लाख ही लाना है, 91 लाख लाने का एक ये तरीका और एक ये तरीका। ओके सर, क्वेश्चन बहुत अच्छा है। हाँ जी, ये क्वेश्चन था तो ये तो सेम ही क्वेश्चन था, इसमें कुछ करना नहीं है, सेम क्वेश्चन है, कट कर सकते हैं कि सर? यस। यहाँ बच्चों को दिक्कत आई थी इस क्वेश्चन में, एग्जिस्टिंग सिस्टमैटिक रिस्क, तो बच्चों का ऐसा लग रहा था सर सिस्टमैटिक रिस्क जो पोर्टफोलियो में पड़ा है बेटे उसकी बात नहीं कर रहा, ये बीटा की बात कर रहा है। कैलकुलेट एग्जिस्टिंग सिस्टमैटिक रिस्क मतलब पोर्टफोलियो बीटा निकालना है। Question number 54 T Y K eleven. मैंने कहा ना एक ऐसा क्वेश्चन है जो मुझे करवाना है, ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन। अब यहां देखो, 1 जनवरी 2013 को पोर्टफोलियो है 5 शेयर्स का, ये शेयर्स दिया, प्राइस दिया, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, बीटा दिया, तो पोर्टफोलियो बीटा तो आप निकाल ही सकते हो पॉइंट एट फोर नाइन, और वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो भी आपने निकाल लिया। दो चीज मुझे चाहिए था, दोनों चीज मुझे मिल गया, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो हो गया। अब निकालना है theoretical value of Nifty future for Feb 2013। Sir ये 1 जनवरी, और कब का निकालना है सर? फेब 2013। एफ निकालना है। अब एफ निकालने के लिए स्पॉट चाहिए, और दुख की बात है कि यहां तक अभी तक यहां से यहां तक पढ़ा तो हमको स्पॉट नहीं पता, और स्पॉट प्राइस पॉइंट नंबर 3 में दिया है, ये तो गलत है ना यार टोटली। और ये दिया करंट वैल्यू ऑफ निफ्टी 5900, यहां दे के रखा है।
कोई बात नहीं। तो फिफ्टी नाइन हंड्रेड और सर रेट कितना है? रेट है sir, rate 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 ten point five percent. क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग लेना है? क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग का फैक्टर वैक्टर दे रखा है? यस, तो मैंने यही ले लिया टेन पॉइंट फाइव परसेंट के। फिफ्टी एट डेज का, सर डेज के हिसाब से क्यों कैलकुलेट किया? क्योंकि वो बता रहा कि तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं एक साल में, ऐसा बोला इसलिए डे। जहां जहां भी ऐसा बोल दिया ना तीन सौ पैंसठ, तो आपको डेज के हिसाब से कैलकुलेट करना। तो सर ये आ गया five nine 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 point two four. Alternative भी करवा रखा है मैंने, ये एल एन दे रखा ना उसको एक्सप्लेन करने के लिए, पर ऐसा नहीं भी करोगे तो चल जाएगा। ऐसा भी कर सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो, आईसीएआई ने दोनों दे रखा है। ये लॉजिकल नहीं है, इसके पीछे रीजन मैंने आपको बता दिया कि क्या है एल एन वगैरह क्या, वो यहाँ मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, ठीक। हालांकि मैंने आंसर फिर उसके हिसाब से क्या पूछा है, number of contract, target beta क्या है पॉइंट सिक्स, तो वैल्यू ऑफ पॉइंट सिक्स है क्या? नहीं सर, पॉइंट नंबर थ्री में लिखा है टारगेट बीटा क्या करना है जीरो, लिखा है फुल हैश करना है, फुल हैश। अगर फुल हैश करना तो पॉइंट नंबर थ्री कर लूँ sir. Value of portfolio, target beta, beta of portfolio, F. Sir F कौन सा ले रखा है ये? सर ये तो थियोरेटिकल है ना, हाँ, क्योंकि एक्चुअल दिया नहीं है और एक शब्द लिखा है assume that the future are trading at fair value. बताया था ये बात कि फ्यूचर फेयर वैल्यू पर ट्रेड हो रहा है, मतलब क्या कहना चाहता वो ये कहना चाहता जो थियोरेटिकल एफ है ना वही एक्चुअल है भाई। ओके, तो उसी के हिसाब से किया तो आंसर कितना आया थर्टीन कॉन्ट्रैक्ट सो। अल्टरनेटिव आप ये लेकर भी कर सकते। फिर और एक क्वेश्चन था कि टारगेट बीटा अगर हमको पॉइंट सिक्स लेना तो उसके हिसाब से यहाँ पॉइंट सिक्स लिख देना, बस बात खत्म। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें कुछ है ही नहीं है। देखो हम क्या करते हैं सर, हमने ना स्टॉक में लॉन्ग पोजीशन लिया है तो हम निफ्टी में शॉर्ट पोजीशन लेंगे कंप्लीट हैज करने के लिए। और इसका मतलब है सर मार्केट मान लो जिस जगह आपने जिस स्टॉक में पैसा लगाया उसका बीटा टू है, तो सर मार्केट गिरेगा एक परसेंट से तो पोर्टफोलियो गिरेगा दो परसेंट से, क्योंकि उसका बीटा टू है। लेकिन भाई सच्चाई ये है कि जरूरी नहीं है कि मार्केट में ऐसा है, जिसका बीटा टू है, मान लो मार्केट एक परसेंट से गिरा तो हो सकता है कि वो जो जिसका बीटा टू था वो वन पॉइंट फाइव परसेंट से ही गिरे। होना तो पास्ट को देख के ये चाहिए था कि बीटा के हिसाब से अप मूव होना चाहिए था, पर यार कुछ और भी तो हो सकता है ना, वही उसी पे ये क्वेश्चन है, एक बार देख लो। श्याम ने दस हजार शेयर्स खरीदा है, मतलब सर लॉन्ग पोजीशन है, बढ़ेगा तो फायदा, और कितना पच्चीस के हिसाब से, मतलब सर दो लाख पचास हजार रुपया लगाया है।
और कंप्लीट हैज करने के लिए उन्होंने शॉर्ट पोजीशन लिया 400 निफ्टी, कितने के हिसाब से सर? 11 के सौ के हिसाब से, तो चार लाख चालीस हजार पे शॉर्ट पोजीशन लिया है। अगले दिन सर इस पे, इस पे कौन सा पोजीशन है सर? लॉन्ग, बढ़ेगा तो फायदा, और इस पे कौन सा सर? शॉर्ट, गिरेगा तो फायदा। बोले अगले दिन जो एक्स लिमिटेड का शेयर है वो चार परसेंट से गिर गया तो सर लॉस हो गया, दो लाख पचास हजार का चार परसेंट सर दस हजार का लॉस हो गया। और निफ्टी फ्यूचर भी गिरा तो इसके गिरने से फायदा ढाई परसेंट, तो चार लाख चालीस हजार into two point five percent ग्यारह हजार का प्रॉफिट, तो ओवरऑल हमको एक हजार का गेन हो। बस इतना ही क्वेश्चन था। अल्टरनेटिव भी करवा रखा तो, पर अल्टरनेटिव नहीं भी करोगे तो चल जाएगा। सिक्सटी फाइव करने की ज़रूरत नहीं है, सिक्सटी सिक्स भी करने की ज़रूरत नहीं है। और ये एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाने की कोशिश कर रहा था, और सर क्या समझाने की कोशिश कर रहे थे वो मैं क्वेश्चन के थ्रू समझा दूँ तो ज़्यादा अच्छा। सुनो ध्यान से सर, एग्जाम्पल समझा ही दो ना, समझ लो, एग्जाम्पल भी समझ लो। दो बैंक है, आई सी आई सी आई और H D F C. I C I C I के मैंने एक हज़ार शेयर्स खरीदा हूँ दो सौ चालीस के, जिसका बीटा है टू। खरीदा हूँ मतलब मेरा कौन सा पोजीशन है सर? सर आपका लॉन्ग पोजीशन। और मुझे ऐसा लगता है आईसीआईसीआई बढ़ेगा तो ये गिरेगा, तो इसका मैंने शॉर्ट सेल कर दिया। शॉर्ट सेल समझ रहे हो ना आप? हाँ सर, किसी से उधार लेकर बेच दिया। आठ सौ शेयर्स दो सौ पैंतालीस के हिसाब से, जिसका बीटा है वन पॉइंट फोर। सर इसको मैंने कौन सा पोजीशन ले रखा है? शॉर्ट, शॉर्ट करके रखा, शॉर्ट सेल। अब बताओ डर किस बात का है, इस पे किस बात का डर है? सर ये बढ़ना चाहिए पर गिर गया तो, और सर ये गिरना चाहिए पर बढ़ गया तो। मुझे कभी भी हेजिंग करना है तो फ्यूचर में अपोजिट पोजीशन लेना पड़ता। प्लीज अपोजिट पोजीशन हेज करना है तो किस बात का डर है, जिस बात का डर है उसी में शर्त लगाना है। देखो ध्यान से, आईसीआईसीआई का दो लाख चालीस हजार रुपए का कौन सा पोजीशन लिया कैश मार्केट में? लॉन्ग, और जिसका बीटा है टू, तो दो लाख चालीस हजार को टू से मल्टीप्लाई किया तो अपोजिट, यहाँ लॉन्ग है तो इधर क्या कर दिया? शॉर्ट। ऐसी एच डी एफ सी में एक लाख छियानवे हजार रुपए लगाया, ऑलरेडी कौन सा पोजीशन है? शॉर्ट, उसका बीटा वन पॉइंट टू, तो one ninety six into one point five किया तो यहाँ अपोजिट कौन सा कर दिया? लॉन्ग।
तो अब मैं बैटिंग करने जा रहा हूँ, मैंने कहा यार मुझे निफ्टी में खेलना है, चार लाख अस्सी हजार का शॉर्ट पोजीशन लेना है, डाउन साइड बैटिंग, और two lakh ninety four thousand का अपसाइड बैटिंग। तो ऐसे थोड़ी ना होता है यार कि यार निफ्टी में ही आप अपसाइड भी बैटिंग ले रहे हो, निफ्टी में आप डाउन साइड भी बैटिंग ले रहे हो। बोले नहीं ओवरऑल बताओ ना, नेट बताओ, नेट। तो मैंने नेट देखा तो नेट में मैंने कहा यार one lakh eighty six thousand का मैं डाउन साइड बैटिंग कर लूंगा तो मेरा काम हो जाए बस। और इसी को मैंने सब्सटांशिएट किया है कि मान लो मार्केट दस परसेंट से गिरता है तो अब मेरे पास तीन चीजें हैं, ध्यान से देखो बेटा, इस पे बहुत रिसर्च किया हम लोगों ने, याद आना चाहिए आपको, नहीं तो लेक्चर ही देखना पड़ेगा। आईसीआईसीआई बैंक जिसका बीटा कितना है टू, जिसमें पैसा कितना लगा है दो लाख चालीस हजार। एच डी एफ सी जिसका बीटा है वन पॉइंट फाइव, जिसमें पैसा लगा वन नाइन्टी सिक्स, और निफ्टी वन एटी सिक्स जिसका किया शॉर्ट। मेरा कहना मार्केट दस परसेंट से गिरा, निफ्टी में तो शॉर्ट है, गिरने से फायदा, तो सर यहाँ फायदा हो गया दस परसेंट का। यहाँ वन पॉइंट फाइव बीटा तो यहाँ कितना आ गया पंद्रह परसेंट, और यहाँ भी शॉर्ट है तो ये सर यहाँ भी फायदा होगा पंद्रह परसेंट का फायदा, तो one lakh ninety six thousand into पंद्रह परसेंट ट्वेंटी नाइन फोर हंड्रेड का फायदा। पर यहाँ तो लॉस है, और कितने का लॉस है बीस परसेंट, बीटा टू है ना यार, तो दो लाख चालीस हजार इंटू बीस परसेंट तो फोर्टी एट थाउजेंड का लॉस। अब इन सब को टोटल मारोगे ना तो आंसर क्या आएगा जीरो, पक्का जीरो कंप्लीट है, ना प्रॉफिट ना लॉस। पर दिक्कत तब होती है जब हमने बीटा के हिसाब से यहाँ पोजीशन ले तो लिया, लेकिन जो मार्केट है वो बीटा के हिसाब से नहीं चला। इसका मतलब मार्केट दस परसेंट से डाउन हो गया, पर एच डी एफ सी में पंद्रह परसेंट से डाउन होना चाहिए था, वो पांच ही परसेंट से डाउन हुआ। तब यहाँ ओवरऑल सिचुएशन कुछ और आ सकती है। ठीक है, उस बेसिस पे ये क्वेश्चन बना था, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन। क्या हमारे बुक का क्वेश्चन, क्या AFM मॉड्यूल का है? यस, टी वाई के नाइन। एक बार देखें, पूछ रहा है कि बताइए कौन सा पोजीशन लेना है फ्यूचर में, किसके लिए, कंप्लीट है इसके लिए सर बीटा से मल्टीप्लाई करना। राइट लिमिटेड का शेयर है और कैश मार्केट में आपने लॉन्ग पोजीशन लिया है, कितने रुपए का है पचास लाख, और बीटा कितना है वन पॉइंट टू फाइव, तो पचास into one point two five sir बासठ लाख पचास हजार। यहाँ कौन सा है लॉन्ग, तो हमको लेना कौन सा पड़ेगा शॉर्ट। अच्छे से करवाया हूं उधर।
पता नहीं, क्लास वर्क कॉपी में मैंने होमवर्क दे दिया तो फिर तो दिक्कत नहीं। ऐसी कौन सा दूसरा रॉन्ग लिमिटेड का शेयर है, यस, वहाँ कौन सा पोजीशन है हमारा, शॉर्ट, कितने रुपए का, 25 लाख, तो उसका अपोजिट पोजीशन लेना पड़ेगा, 25 lakh into point nine, opposite position लेना पड़ेगा सर, 25 लाख इंटू पॉइंट नाइन, तो सर बाईस पचास का लॉन्ग। और एक कंपनी है सर, यस, जिसमें शॉर्ट पोजीशन है तो अपोजिट लेना पड़ेगा लॉन्ग, 20 लाख इंटू पॉइंट सेवन फाइव, तो सर 15 लाख। और क्योंकि इसमें कैश मार्केट में शॉर्ट है तो फ्यूचर मार्केट में क्या हो जाएगा, लॉन्ग। और इन सबको नेट करोगे तो 25 लाख शॉर्ट आएगा और बता देंगे कि निफ्टी में हम 25 लाख का शॉर्ट कर देंगे। बात खत्म। अच्छा क्वेश्चन, उससे भी अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर 68, और ये है टी वाई के 10। बड़े बिल्कुल ध्यान से करोगे तो दिक्कत नहीं होगी। क्या लिखा है, लिखा राम बाईस दस हजार शेयर्स, बाई का मतलब लॉन्ग, कौन सी कंपनी के, एक्स लिमिटेड के, दस हजार शेयर्स इंटू बाईस मतलब सर दो लाख बीस हजार। कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग, और बीटा कितना है, 1.5। तो बताओ कि निफ्टी में क्या करोगे सर, शॉर्ट दो लाख बीस हजार इंटू वन पॉइंट फाइव, तीन लाख तीस हजार का शॉर्ट कर देंगे। इसके अलावा पाँच हजार शेयर्स भी है, किसके, ए लिमिटेड के। पाँच हजार शेयर प्राइस क्या है भाई, तो चालीस, दो लाख। और कौन सा पोजीशन है इनका, शॉर्ट, बीटा कितना है सर, बीटा है 2, तो दो लाख इंटू टू चार लाख क्या हो जाएगा लॉन्ग। नेट करोगे तो नेट में क्या ज़्यादा दिख रहा है सर, लॉन्ग, तो सत्तर हजार रुपये लॉन्ग कर देंगे इसमें निफ्टी में। एक हजार रुपये तो एक हजार रुपये से डिवाइड कर दिया तो सत्तर कॉन्ट्रैक्ट, हालाँकि इसकी ज़रूरत थी नहीं पर दे दिया इसलिए डिवाइड कर दिया, ठीक है, सत्तर कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग। अब यहाँ से समस्या है, बस अब ध्यान से प्रॉफिट या लॉस निकालना है। अब आपके पास आपको पता है क्या क्या पता है, सुनो। एक्स लिमिटेड में सर हमने दो लाख बीस हजार का लॉन्ग पोजीशन है, बढ़ने से फायदा होगा। ए लिमिटेड में दो लाख का शॉर्ट पोजीशन है, गिरने से फायदा होगा। और सत्तर हजार निफ्टी में लॉन्ग किया तो निफ्टी के बढ़ने से फायदा होगा। अब देखते हैं कि क्या हो रहा है। He closes out his position at the closing price of the next day when the share of X Limited, X Limited बढ़ना चाहिए, X Limited गिर गया दो परसेंट से, सर लॉस हो गया यहाँ तो दो लाख बीस हजार का दो परसेंट, चार हजार चार सौ का लॉस हो गया, ठीक है। सर ए लिमिटेड क्या होना चाहिए सर, ए लिमिटेड गिरना चाहिए, ए लिमिटेड एप्रिशिएट हो गया सर, यहाँ भी लॉस हो गया कितने परसेंट का, तीन परसेंट का, दो लाख का तीन परसेंट छह हजार का। निफ्टी में लॉन्ग है, निफ्टी बढ़ना चाहिए और निफ्टी गिर गया है सर, तो निफ्टी पे भी लॉस है सत्तर हजार into one point five percent एक हजार पचास, तो टोटल मिलाकर लॉस हो गया ग्यारह हजार पचास, चार सौ पचास ओवरऑल लॉस।
ओके, क्वेश्चन नंबर 57 मैं कट कर रहा हूँ, बाकी मैंने करवाया हूँ, अच्छे से करवाया हूँ इसको। इसमें कहीं मिस्टेक थी, हाँ यहाँ गलती से इंस्टीट्यूट ने शॉर्ट लिख दिया था, ये शॉर्ट ना होकर ये लॉन्ग है बस, बाकी आप देख लोगे इसको। क्वेश्चन नंबर 58 एक ऐसा क्वेश्चन है जो कई बार एग्जाम में आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 58, तो 58 में है क्या special? Following information is available for consideration. BSE index दिया, मतलब सर ये स्पॉट प्राइस है, वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो दिया हुआ है, रिस्क फ्री रेट दिया है, डिविडेंड यील्ड दिया हुआ है, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो भी दिया है। अब यार ये लाइन क्या बोल रहा है? We assume that future contract on the BSE index with 4 month maturity is used to hedge the value of portfolio over next 3 months. Sir बोल क्या रहा है जरा बताओगे? आप खड़े हो यहाँ और आपको जो प्रॉब्लम है वो 3 मंथ का है, मतलब आपको 3 मंथ के लिए हेज करना है, 3 मंथ के लिए हेज करना है। आप गए स्टॉक एक्सचेंज के पास, स्टॉक एक्सचेंज से बोल रहे हो कि मुझे शॉर्ट पोजीशन लेना है, तो स्टॉक एक्सचेंज बोलेगा कि कौन सा मंथ वाला, 1 मंथ का कि 2 मंथ का कि 3 मंथ का कि 4 मंथ का। मैंने कहा मैं एक काम करता हूँ ना, मैं शर्त लगाता हूँ 4 मंथ फ्यूचर में, बोले ठीक, और उसको मैं यहाँ काट दूँगा, समझ रहे हो ना, मैं यहाँ सौदा काट दूँगा, मैं यहाँ पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर दूँगा, पहले भी कर सकते हो। तो मैं कर क्या रहा हूँ, मैं 4 मंथ फ्यूचर को यूज कर रहा हूँ, किसको हैच करने के लिए, 3 मंथ वाले के लिए, 3 मंथ के लिए मैं हैच करना चाहता हूँ, पर उसके लिए यूज करूँगा मैं 4 मंथ फ्यूचर। इस पर डिटेल चर्चा हुई है, वही बोल रहा है, we assume that future contract on BS, ठीक है, with 4 month maturity is used to hedge the value of portfolio over next 3 month, और ये 50 टाइम्स दे रखा है। सबसे पहले प्राइस ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हम मान के चलेंगे कि कंप्लीट हैज है। सबसे पहले एफ निकाल ले सर, कौन सा है, थियोरेटिकल एफ ही निकालना पड़ेगा, और कौन सा वाला, 4 मंथ वाला, उसको यूज कर रहा हूँ। तो सर 25,000 ये किया तो वन पॉइंट सर 25,250 आ गया, और एक कॉन्ट्रैक्ट में 50 निफ्टी है, तो वैल्यू ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बोला तो 12,62,500। अब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट भी निकाल लीजिए, मान के चलो कंप्लीट है, तो पचास लाख पचास हजार जीरो वन पॉइंट फाइव और ये करके पच्चीस दो सौ पचास ये वाला लिया, ये मान के कि फ्यूचर, अ, फेयर वैल्यू पर ट्रेड हो रहा है। तो सर 6 कॉन्ट्रैक्ट आ गया शॉर्ट, ठीक।
अब पॉइंट नंबर टू इंपॉर्टेंट है, gain on short position if index turn out to be twenty two five hundred in three months. मतलब क्या कहना चाहता, ये मैंने बहुत अच्छे से समझाया था। बोले इंडेक्स यहाँ कितना था, पच्चीस हजार, और बोले मान लो तीन महीने हुए तो इंडेक्स हो गया बाईस हजार पाँच सौ। अब सवाल यह है कि फोर मंथ फ्यूचर, ये वाला फ्यूचर यहाँ कितने में ट्रेड हो रहा था, पच्चीस हजार दो सौ पचास में। जब तीन महीने हुए, आपने कौन सा पोजीशन लिया था सर? हमने लिया था डाउन साइड बैटिंग। तो मुझे ये, ये कौन से मंथ का सर? फोर मंथ का है। सुनना ध्यान से सर, आपने कहा था कि शॉर्ट पोजीशन डाउन साइड, हम इस पे शर्त लगा रहे हैं कि ये गिरेगा। कौन सा वाला? चौथे में, यहां वाला फ्यूचर की बात हो रही थी। हमने कहा गिरना चाहिए, गिरना चाहिए। जैसे ही हम यहां पहुंचे तो हमें जब कंपैरिजन करना तो हम इससे कंपैरिजन नहीं कर सकते भाई। हमको जो कंपैरिजन करना है वो फोर मंथ फ्यूचर, हम ये देखेंगे कि ये जो फोर मंथ वाला फ्यूचर है उसका यहाँ प्राइस क्या हो गया। बात समझ रहे हो ना आप? दोनों ही जिन्होंने फॉरेक्स पढ़ रखा है मुझसे, जब भी कटेगा तो दोनों रेट एक ही डेट के होने चाहिए, मैंने पहले ही बोला था। सर ये, ये कौन सी, ये तो स्पॉट है, पर मुझे जब काटना होता ये फॉरवर्ड है तो यहां भी वन मंथ फॉरवर्ड लेना पड़ेगा, याद है आपको सर? हाँ, जब यहां काटेंगे तो काटने के लिए मुझे वन मंथ फॉरवर्ड लेना पड़ता है, ये तो आपको पता है। ये कौन सा है सर? ये फोर मंथ फॉरवर्ड है। जब यहां जाऊंगा तो यहां के लिए अब तो एक ही माह बचा तो वन मंथ फॉरवर्ड रेट लेना पड़ेगा, वही कर रहा हूं मैं। फॉरेक्स से तो बिल्कुल समझ में आया, कैंसिलेशन याद होगा आपको। ओके, तो सर ये तो स्पॉट है तो वन मंथ कैसे निकालेंगे? वो तो निकालना पड़ेगा, वो निकाला हमने और निकाल के आया बाईस हजार पांच सौ छप्पन। आपने कहा था कम होना चाहिए, हो गया बाईस, सर ये तो बढ़ गया कि लॉस पच्चीस हजार दो सौ पचास से कम होना चाहिए था, और सर कम ही तो हुआ, तो सर गेन हो गया छः कॉन्ट्रैक्ट पचास, तो सर गेन हो गया eight zero eight one two five. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज इसको तो रिवाइज करके जाओ। इस क्वेश्चन में कहीं गलती हुई थी? अच्छा, इस क्वेश्चन में तो कोई गलती नहीं, तो पिछला क्वेश्चन जैसा ही है ये टी वाई के फाइव अभी जस्ट करवाया वही क्वेश्चन है, तो प्लीज इसको कर लेना, अच्छा क्वेश्चन। सर ये वाला क्वेश्चन, ये तो वही सेम क्वेश्चन, मैंने कहा ना ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आए, बस इसमें कहीं गलती हुई है, सिक्स मंथ और फाइव मंथ में कहीं गलती हुई है। हाँ सर ये थ्री मंथ नहीं, ये फाइव मंथ है, प्लीज़ इसको ठीक कर लेना, ये भी आपके लिए होमवर्क, ये कट कर दो, क्या फ़र्क पड़ता है, एक ही जैसे क्वेश्चन।
सर क्वेश्चन नंबर 62 करना है कि नहीं करना? क्वेश्चन नंबर 62 में कुछ खास बात है क्या? क्वेश्चन नंबर 62 में कुछ खास बात तो है नहीं है। आरटीपी नवंबर 2020 में, पर अच्छा क्वेश्चन है, एक बार देख ले क्या यार, देख लेते। S G sold five five four month Nifty कितना रुपए है? 9 लाख। अच्छा क्वेश्चन है, करना है करना है करना है, अच्छा क्वेश्चन है, टाइम लगेगा तो लगेगा, इसको छोड़ के नहीं जा सकते। सर इन्होंने निफ्टी में 9 लाख रुपया लगाया और कितना कॉन्ट्रैक्ट है? 5। तो एक कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू निकल सकता है कि यस सर एक लाख अस्सी हजार, एक लाख अस्सी हजार। और एक कॉन्ट्रैक्ट में 75 निफ्टी है, तो एक इंडेक्स का प्राइस निकल जाएगा कि यस सर 2400। लेकिन सुनो ये 2400 है एफ, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में एफ ही तो लिखते हैं। 9 लाख रुपया लगाया, 5 कॉन्ट्रैक्ट है, तो एक कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू आया एक अस्सी डिवाइडेड बाय एक, एक कॉन्ट्रैक्ट में 75 निफ्टी, तो एक निफ्टी का फ्यूचर प्राइस निकला 2400। तो पहले नंबर पे वही मांग रहा था, फर्स्ट नंबर पे निकल गया 2400। सेकंड नंबर पे क्या मांग रहा है? Approximate Nifty Sensex on first Feb 2020। If the, if the price of future contract on same date was theoretical correct, मतलब वो कहना चाहता भैया ये है एफ, क्या एस निकाल सकते हो? और यही, यही थियोरेटिकल भी यही है और एक्चुअल भी यही है, निकल जाएगा। पर हमको कुछ चीजें चाहिए, बोले 9% इंटरेस्ट है और आठ सिक्स परसेंट डिविडेंड, निकल जाएगा एस। और हमने एस निकाल लिया और एस आया 2376.24। ठीक है, अब सुनो, जनरली एफ ज्यादा होना चाहिए, एफ ज्यादा है। अगर स्पॉट प्राइस से फ्यूचर प्राइस ज्यादा होना चाहिए और ज्यादा है तो इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है कॉन्टेंगो। कॉन्टेंगो का मतलब होता है, कॉन्टेंगो मार्केट समझ रहे हो? कॉन्टेंगो का मतलब होता है सीधा बदला हिंदी में, या फिर ये समझ लीजिए जब भी एफ ज्यादा हो तो ऐसे मार्केट को बोला जाता है कॉन्टेंगो चल रहा है, मतलब फ्यूचर में ज्यादा बढ़ रहा है, बढ़ रहा है प्राइस। लेकिन सर अगर फ्यूचर प्राइस कम होता है तो ऐसे को बोला जाता है बैकवर्डेशन, उल्टा बदला। अच्छा, और एस माइनस एफ जो आता है उसको बोलते हैं बेसिस। अच्छा, इसको बोलते हैं बेसिस। अगर बेसिस नेगेटिव है मतलब स्पॉट प्राइस कम है, कम ही होना चाहिए, तो ऐसे मार्केट को बोलते हैं कॉन्टेंगो। अच्छा, तो अगर मैं कहूँ वो ये कॉन्टेंगो या बैकवर्डेशन पूछ रहा है, मैंने थो-, थोड़ा बहुत थियरी लिखा, लिखाया होगा, लिखाया है। If basis negative, ये तो पढ़ लोगे, ये समझाया, तो कॉन्टेंगो कितना दिख रहा है आपको 24 या 23.76।
Pay off of the transaction, sir pay off मतलब डिफरेंस निकालना और कुछ नहीं है। डिफरेंस निकाला चौबीस सौ माइनस इक्कीस सौ, चौबीस सौ क्या है तो चौबीस सौ एफ, इक्कीस सौ क्या है, इक्कीस सौ एस, एस कहाँ से आया इक्कीस सौ भाई? सर उस दिन जाकर इक्कीस सौ हो गया, ऐसा कहाँ लिखा है, ये बोला उस दिन जाकर ट्वेंटी वन हंड्रेड हो गए, उस दिन जाकर, ये तो स्पॉट, इससे कोई मतलब नहीं, उस दिन जाके जो निफ्टी था वो इक्कीस सौ हो गया, ठीक। तो सर ये डिफरेंस इंटू पचहत्तर इंटू पाँच, तो सर एक लाख बारह हजार पाँच सौ का कौन सा पोजीशन था आपका सर? हमारा शॉर्ट था, तो उससे हमको गेन हो गया। अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन भी अच्छा है, इसी के जैसा क्वेश्चन आपको मिलेगा टी वाई के एट, मतलब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी। दोनों क्वेश्चन एक जैसे थे, तो इसको मैंने होमवर्क दे दिया था। तो आप बोलोगे सर टी वाई के एट क्यों नहीं करवा रहा है? भाई इससे पहला वाला क्वेश्चन देख लेना, ये वाला क्वेश्चन देखें। देखा मिस्टर एक्स का शेयर पोर्टफोलियो एक सौ सत्तर लाख और सर कैश में कितना रखा है तीस लाख, मतलब दो सौ लाख रुपए का portfolio. Beta of share portfolio है, मतलब सिर्फ इसी का बीटा है वन पॉइंट सिक्स और कैश का बीटा क्या होता है जीरो। तो बताइए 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 पोर्टफोलियो बीटा, तो पोर्टफोलियो बीटा निकाल लिया वन पॉइंट थ्री सिक्स, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। पॉइंट नंबर टू थोड़ा सा मुश्किल है भाई, अच्छे से करोगे तो हो जाएगा। पोर्टफोलियो बीटा निकालना है आज से तीन महीने बाद। अगर मिस्टर एक्स का मिस्टर एक्स लॉन्ग पोजीशन ले लेता है दो सौ लाख का निफ्टी पर और तीन महीने बाद शेयर का प्राइस गिरता है थ्री पॉइंट टू परसेंट से, बिल्कुल ध्यान से समझना। ओके सर, पहला काम क्या होगा, पहला काम क्या होगा, पहला काम समझना बिल्कुल ध्यान से। सर सुनो, हम्म, तीन महीने बाद शेयर गिर रहा थ्री पॉइंट टू परसेंट से शेयर्स, यस। तो सर निफ्टी भी तो फर्क पड़ेगा, निफ्टी पे भी तो फर्क पड़ेगा, यस। कितना फर्क पड़ेगा सर? इसका बीटा है वन पॉइंट सिक्स। हाँ मेरा बस ये कहना है कि शेयर्स के, वैसे तो निफ्टी के गिरने से शेयर्स गिरता है, अब वो बोल रहा है शेयर्स के गिरने से बताओ निफ्टी क्या कितना गिरेगा। बीटा को यूज कीजिए और बीटा है वन पॉइंट सिक्स। तो देखो मैंने कैसे किया, सबसे पहले वही निकाल लीजिए। बोले बीटा ऑफ शेयर कितना था वन पॉइंट सिक्स और परसेंटेज चेंज इन शेयर्स तो दिया हुआ है, तो हमको बीटा का तो फॉर्मूला मालूम है, change in portfolio divided by change in market, हमको ये पता है थ्री पॉइंट टू, तो चेंज इन मार्केट और चेंज इन मार्केट कितना परसेंट आया है दो परसेंट, यहाँ तक तो ठीक है। बस अब देखो आपको कि कितनी जगह पैसा लगा है। सर शेयर में लगा एक सौ सत्तर लाख और निफ्टी में लगा है दो सौ लाख, दोनों लॉन्ग है। तो शेयर्स तो गिरा, 170 लाख है ना, शेयर्स गिरा और कितने परसेंट से? 2% से। उधर तो लॉस हो रहा है। और सर निफ्टी भी गिरा कितने परसेंट से? नहीं, शेयर्स तो 3.2 से, निफ्टी 2% से, तो सर इधर भी लॉस हुआ, तो टोटल लॉस हुआ 9.44 लैक्स। 9.44 लैक्स हो रहा कितने पर? 200 लाख पे। 200 लाख का मतलब हमारा अपना पोर्टफोलियो, ये वाला 200 लाख, कभी भी हम यही वाला वैल्यू लेते हैं, ठीक है। तो 4.72% का लॉस हो रहा है। अब बीटा निकाल लेते हैं, बताइए 3 महीने बाद दो परसेंट, दो परसेंट कब यहाँ डाउन हुआ किसमें? मार्केट में, तो हमारे शेयर्स में 4.72% का, टोटल पोर्टफोलियो में 4.72% का लॉस हो रहा है, तो उस हिसाब से बीटा कितना है? 2.36। तो और भी अच्छे से करवाए हूँ क्लास, सुनो ना यार भाई, ऐसा है कि अगर कहोगे कि इसको समझा दो सर, इसको 1 घंटे में समझा दो, तो फिर तो हो गया रिवीजन। तो सिंपल सी बात है, जो जो आपको लग रहा है कि सर ये वाला क्वेश्चन हमको चाहिए, आप ऐसा करके कर दो ना कि सर हमको ये टी वाई के कौन सा, टी वाई के 8 चाहिए, तो मैं ना वो यूट्यूब में अपलोड करते जाऊंगा। जहां लगेगा कि यार इस क्वेश्चन को सर हमको डिटेल में चाहिए, मैं यूट्यूब में अपलोड कर दूंगा, ठीक है। ऐसे समझाने में बहुत टाइम लग जाए। क्वेश्चन नंबर 71 मैं छुड़वा रहा हूँ, यस सर कर लेंगे इसको, अगर टाइम मिलेगा तो कर लेना। क्वेश्चन नंबर 71 मैं यहाँ नहीं करवा रहा हूँ, आप कर लोगे। क्यों कर लोगे बोल रहा हूँ, क्योंकि वही है 4 मंथ शब्द लिखे होगे ना कि हाँ 4 मंथ मैच्योरिटी को यूज कर रहा है, 3 मंथ को हैच करने के लिए, तो ये मैं करवाया हूँ अभी। क्वेश्चन नंबर 72 कट कर सकते हो, सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 22 को भी मैं कट करवा, एग्जाम्पल नंबर 22 है तो इसको तो एग्जाम्पल को तो मैंने कट करवा दिया। ओके, अब बात करते हैं कमोडिटी फ्यूचर। बीटा मैनेजमेंट खत्म हो गया, कमोडिटी फ्यूचर की भी बात कर लेते हैं। यस देखें, हाँ इसमें भी मार्जिन अकाउंट, कमोडिटी का मतलब सर बैटिंग किस पर? गोल्ड पर, आयरन पर, इस पर बैटिंग और कुछ नहीं। इसमें मार्जिन अकाउंट का कोई क्वेश्चन है नहीं है, थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस का क्वेश्चन है और हेजिंग थ्रू फ्यूचर का भी क्वेश्चन है, देख लेते हैं। और थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस, अगर हम सुनना ध्यान से, अगर हम कमोडिटी फिजिकल खरीद के रख ले, मान लो स्टील फिजिकल खरीद के रख लो, या तो फिर कॉन्ट्रैक्ट कर लो एक साल बाद, दिक्कत क्या है?
एक साल बाद मुझे कमोडिटी लगने वाला, मुझे डर है कि कहीं प्राइस बढ़ ना जाए, तो दो ही तरीके यार, आज ही खरीद के रख लो स्टॉक में, या तो एक साल बाद काश कोई मुझे ये बोल दे कि एक साल बाद फिक्स प्राइस पे आपको मिल जाएगा। सवाल है कि आज खरीदने में मेरा क्या क्या लगेगा सर? एक तो पैसा लगेगा आज जो भी रेट है, यस, और सर उसके अलावा आप उसको स्टोरेज करोगे ना कहीं ना कहीं तो स्टोरेज कॉस्ट भी लगेगा, यस। पर सर एक चीज का लॉस है, अगर इमरजेंसी में जरूरत पड़ गई उस कमोडिटी की, स्टील की, आयरन की अगर जरूरत पड़ गई, अगर कॉन्ट्रैक्ट करते हो आप, कॉन्ट्रैक्ट करते हो और इमरजेंसी में जरूरत पड़ गई तो फिर क्या करोगे? उतना कन्वीनियंस नहीं रहेगा ना। बा, बात समझने की कोशिश करना, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। फॉर्मूला फॉर्मूला ऐसा है भाई कि कॉन्ट्रैक्ट करने से फायदा कि आज खरीद के रखने से फायदा। खरीद के रखने से फायदा इसलिए है कि इमरजेंसी में जरूरत पड़ गई तो मेरे पास है स्टॉक में। कन्वीनियंस किसमें ज्यादा होगा सर? जो अभी है। तो कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्ट करने में एक लॉस है। किस चीज का लॉस है? कन्वीनियंस नहीं होगा। अच्छा, तो सर फ्यूचर एफ क्या होना चाहिए? एफ से अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट करता हूं तो मेरा क्या फायदा? ये पैसा बचेगा स्पॉट का, आज नहीं लगेगा। स्टोरेज कॉस्ट का फायदा, उसका प्रेजेंट वैल्यू लेना है। क्यों? क्योंकि स्टोरेज कॉस्ट तो यार बार बार लगता रहेगा, हम आज ही आज जीरो पीरियड में ले आते हैं उसको। और कन्वीनियंस यील्ड का प्रेजेंट वैल्यू, और फिर इसको क्या कर देते फ्यूचर में, क्योंकि एफ निकाल रहा हूं ना, उसका मैं फ्यूचर वैल्यू निकालूंगा। मतलब मैंने उनका प्रेजेंट वैल्यू निकाला और फिर उसका मैंने फ्यूचर में डाल दिया। ओके, और इसका क्वेश्चन कुछ है ही नहीं है, आपको ये दे देगा, ये दे देगा, ये दे देगा, ये भी दे देगा, कहेगा चलो ये निकाल कर बताओ, तो बन जाएगा आपसे। Question number seventy three, gold commodity, spot दिया है, फ्यूचर दिया है, फ्यूचर में ये लिख दिया, स्पॉट में ये लिख दिया, और प्रेजेंट रिस्क फ्री रेट दिया R one point zero eight five हो गया, और present value of storage cost दे दिया नाइन हंड्रेड, और present value of convenience yield मांगा है तो इसको एक्स ले लिया, तो आंसर आ गया सात सौ चालीस। That's it. है नहीं, ये वाला क्वेश्चन नहीं करोगे। हेजिंग थ्रू फ्यूचर, एक सेकेंड, अब कमोडिटी फ्यूचर में हेज कैसे करोगे? कुछ नहीं है सर, जिस बात का डर उसी में बैठेंगे। That's it. आपने कमोडिटी खरीद के ले रखा है दस हज़ार के जी राइस, रेट क्या चल रहा है अभी? अस्सी रुपये कैश मार्केट में। बात का डर है कहीं रेट बढ़ ना जाए, अच्छा खरीद के रखा तो कम ना हो जाए, ठीक है ना। अस्सी रुपए के हिसाब से आपने खरीद के रखा कैश मार्केट में।
आपको डर है कहीं रेट कम ना हो जाए। अगर आपके पास होल्ड करके रखा है आपने तो रेट का या बेचोगे ना तो कहीं कम का ना बिक जाए, ठीक है। तो उसी को हैच करना है तो आपको डिसाइड करना है कि आपको लॉन्ग पोजीशन लेना है कि शॉर्ट पोजीशन। अगर आप शॉर्ट पोजीशन लेते हैं, मान लो आपने शॉर्ट पोजीशन ले लिया, शॉर्ट पोजीशन ले लिया, किस रेट पे लिया सर, और यहाँ कुछ रेट तो बताया नहीं है, मान लो किसी भी रेट पे लिया, एग्जाम्पल क्वेश्चन से ही समझ लेते ना यार, यहाँ मुझे क्लियरिटी नहीं दिख रही है ना। यस सर, क्वेश्चन से ले लेते। क्वेश्चन नंबर 78 एग्जाम का क्वेश्चन है, आया हुआ है, प्लीज करना। तो लिखा है rice trader has plan to sell बाईस हजार K G rice after three month from now. कब बेचना है? फ्यूचर में, मतलब अभी तो होल्ड करके रखा है ना, यस, तो लॉन्ग पोजीशन है सर कैश मार्केट में, यस, अभी होल्ड करके रखा मतलब लॉन्ग पोजीशन है। क्या चाहते हो सर? बढ़ जाए, बढ़ जाए, फ्यूचर में बेचना ना, तो बढ़ने का सोच रहे हो, मतलब आपका लॉन्ग पोजीशन है। तो स्पॉट प्राइस अभी कितना रेट चल रहा है? साठ रुपए। किस बात का डर है कहीं कम ना हो जाए? यस, डर है कम ना हो जाए। चाहते क्या हो? बढ़े। और फ्यूचर में बैटिंग करोगे तो 59 के हिसाब से बैटिंग कर सकते हो, मतलब 59 से कम ना हो इस बात का शर्त लगा सकते हो। साइज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है 1000 केजी, फ्यूचर में प्राइस 56 पर केजी हो गया थ्री मंथ हैंस। तो सबसे पहले आपको पोजीशन बताना है कौन से मार्केट में, कैश मार्केट में। कैश मार्केट में आपको क्या लग रहा है, अभी होल्ड करके रखा है इस उम्मीद से कि फ्यूचर में बढ़ेगा, तो लॉन्ग पोजीशन। ठीक है सर। ट्रेडर को क्या एडवाइस दोगे रिस्क को कम करने के लिए? अगर कैश मार्केट में भाई साहब आपका लॉन्ग पोजीशन है तो आपको शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा फ्यूचर मार्केट में। आपके पास राइस कितना है, बाईस हजार के जी डिवाइडेड बाय एक हजार, तो आपको ट्वेंटी टू कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट करना पड़ेगा, दैट्स इट। और बोले इफेक्टिव रियलाइज प्राइस बताइए after, after three month if rice का जो स्पॉट मार्केट में या कैश मार्केट में प्राइस हो गया 57 और फ्यूचर मार्केट में प्राइस हो गया 58। बैटिंग कितने के हिसाब से कर रहे थे आप पहले ये देख लो सर, बैटिंग कर रहे थे 59 से कम होने के लिए शर्त लगाया था, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, राइस कितना था आपके पास सर? हमारे पास था बाईस हजार के जी, वो तो हमको 57 के हिसाब से बेचना ही पड़ेगा, ये सब छोड़ दो, बाईस हजार के जी फिफ्टी सेवन के हिसाब से तो बेचना ही पड़ेगा, ये तो एक्सप्लेन कर रहा था मैं बहुत ज्यादा। और इसके अलावा आपने कहा था कि फिफ्टी 58 से कम होना चाहिए, यही शर्त लगी थी ना। यस सर, ये 59 से कम होना चाहिए शॉर्ट पोजीशन। और सर रेट क्या हो गए सर, 58 हो गए, यहाँ तो गेन है मेरा, गेन ऑन शॉर्ट पोजीशन एक रुपए का फायदा इंटू बाईस हजार, तो सर बाईस हजार का फायदा। तो राइस से आपको मिला कितना, बेचने पे इतना मिला और फ्यूचर से इतना कमाए, तो टोटल मिलाकर आपको इतना मिला। टोटल कितना केजी राइस पे, बाईस हजार केजी, तो आपका इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ा सर, इफेक्टिव कॉस्ट मुझे 58 पड़ा, इफेक्टिव रियलाइजेशन प्राइस। बाकी और भी मैंने एक्सप्लेन किया था, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बाकी ये वाला क्वेश्चन आया था, इसको भी डिस्कस किया था, सेम ही क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन है कमोडिटी फ्यूचर का, पर इसमें नहीं डला और AFM का मॉड्यूल में नहीं है, पर वो है, वो आप कर लेना। उसमें आपको हेज रेशो निकालने वाला क्वेश्चन है, प्लीज़ अपनी बुक से देख लेना, कर लेना क्वेश्चन, अपनी कॉपी से देख लेना, इसमें नहीं है पर प्लीज़ कर लेना। हेज रेशो निकालना था जिसमें। Okay sir, question number 63 शायद लास्ट क्वेश्चन है, टी वाई के सेवन बुक का। कुछ नहीं है, सिंपल है क्वेश्चन, एक गलती किया इंस्टीट्यूट ने, इसलिए मैंने ये लास्ट में करवाया। अब गलती क्या, क्या किया है मैं बता रहा हूँ। तो म्यूचुअल फंड है, इक्विटी में पैसा लगाया, कैश एंड बैंक बैलेंस, तो 90 लाख और 10 लाख, तो टोटल मिलाकर कितना हो गया, 100 लाख। ठीक है, पोर्टफोलियो कितने का है, 100 लाख। बीटा ऑफ इक्विटी दिया 1.1, सर इसका बीटा दिया 1.1 और कैश का बीटा होता है 0, ये तो पढ़ा हमने। और बोले Nifty future is selling, future कितने में सर, एफ हो गया है 4300। फंड मैनेजर को ये लग रहा है कि इंडेक्स 10% से गिरेगा, ठीक है, तो, तो हमको परफेक्ट हेज करना है। बोले परफेक्ट हेज करना तो पहले नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालो। गलती क्या हो गई, अगर मैं होता तो पहले मैं पोर्टफोलियो बीटा निकालता। भाई साहब इन्होंने एजम्पशन ले लिया है कि कैश हमारे पोर्टफोलियो का हिस्सा नहीं है और आपको भी यही एजम्पशन लेना है। सर इससे पहले वाले क्वेश्चन वो सही थे, इसको याद करना पड़ेगा, रटना पड़ेगा। मैंने लिख दिया आईसीएआई ने ऐसे की। तो सर 90 करोड़ का ही पोर्टफोलियो है और उसका बीटा तो 1.1 है ही, और उसके हिसाब से फिर उन्होंने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाला और इस बात को सब्सटैंशिएट कर दिया। रटना पड़ेगा ये वाला क्वेश्चन। सर ये वाला क्वेश्चन मत करो, आईसीएआई का नहीं है। सर ये वाला क्वेश्चन ये भी छोड़ सकते हो, उतना सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल ऐसे ही बन जाएगा, इसको रिवीज। ये वाला क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है। सर क्वेश्चन नंबर 32 डला था पर बिल्कुल एम्बिगस क्वेश्चन है, बिल्कुल रटने वाला क्वेश्चन है और इंस्टीट्यूट की अभी के AFM मॉड्यूल में नहीं डला है तो इसको भी मैं छुड़वा रहा हूँ, बाकी जिसको करना है कर सकते हैं। ये वाला क्वेश्चन भी मैं नहीं करवा रहा हूँ।
ठीक है सर, ये ऑप्शन का क्वेश्चन छूट गया था पहले, बस एक क्वेश्चन मैंने जो बोला ना बहुत सोच समझ के बोला, एक क्वेश्चन हेज रेशियो वाला है वो करना है। अब सर दिक्कत यह है कि जैसे रियल ऑप्शन में तीन क्वेश्चन आए, डेरिवेटिव में ही है तो, और कुछ थियरी भी है, एग्जॉटिक ऑप्शन है, क्रेडिट डेरिवेटिव है, इलेक्ट्रिसिटी डेरिवेटिव है, तो मैं ये सोच रहा हूँ जितना भी अमेंडमेंट है, जितना भी, चाहे बिजनेस वैल्यूएशन में हो, चाहे डेरिवेटिव में हो, चाहे कैपिटल बजटिंग तो सेपरेट कवर कर लिया, चाहे थियरी में, सब अमेंडमेंट का एक रिवीजन वीडियो डाला, डाल दूँ दो घंटे का रिवीजन ऑफ अमेंडमेंट। हालाँकि अमेंडमेंट तो डाल ही दिया, अब उसका रिवीजन भी करवा देता हूँ तो वो ज़्यादा अच्छा है। इसमें डेरिवेटिव का रियल ऑप्शन भी आ जाएगा, अपना बिजनेस वैल्यूएशन भी आ जाएगा, और जो चैप्टर्स जिस चैप्टर में थियोरी वो भी आ जाएगा, तो वो अच्छा रहेगा। जितना भी अमेंडमेंट है उसका मैं रिवीजन अलग से करवा दूं, इसमें ना करवा के, तो वो ज़्यादा मजा आएगा। ठीक है, तो मैं क्लास ओवर कर रहा हूँ। Thank you so much. Fast चला हूँ, फास्ट चलना मेरी मजबूरी है, और जिसको डिटेल में जाना भाई वो लेक्चर देखे। मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर मैं इसको लंबा खींचूंगा ना तो फिर वो रिवीजन रिवीजन नहीं रह जाए। ठीक है, डाउट होगा तो पूछ लीजिए। Thank you, thank you so much, bye bye.